अगर कोई बात उनके गले उतर जाए तो फिर वो आगे से आगे आगे से आगे शब्द एक से दूसरी जगह तूचता है और इसे प्रकारक्रांती का सुत्रपात होता है तो अब इसलिए मैं मान्मी राजीर जी संरोद कोंगा कि वे अपनी सारगर्वित वारता सेम को लभामित करें आज की इस विचार गोश्की में उपस्थित सभी जैपुर के सम्माननी नागरित बंदो नंच पर बैठे हुए आदरणिय श्रीदोग जी मैं आपके सामने भारत देश की आज की एक बहुत गंभीर विशय पर वारता करने की तैयारी में हूँ और वो गंभीर विशय क्यों है क्योंकि हमारे देश में पिछले 10-12 वर्षों से या भी कहें तो 15 वर्षों से सरकार की ओर से बहुत बड़े पैमाने पर एक अभीयान चलाया जा रहा है वो है उदारी करण वेश्वी करण ग्लोबलाइजेशन लिब्रलाइजेशन पिछले 10-12-15 वर्षों से जब से ये अभीयान चल रहा है इस अभीयान को अगर मैं समझ पा रहा हूँ तो ये ना तो ग्लोबलाइजेशन है ना तो लिब्रलाइजेशन है ये भारतिय समाज का अमेरिकनाइजेशन करने की कोशश हो रहे है क्योंकि अगर ग्लोबलाइजे सब के लिए खुली है अगर दुनिया सब के लिए खुली है और बार बार एक महावरा इस्तेमाल होता है कि अब पूरा विश्व एक गाउं हो गया है कोई कहीं भी आ सकता है कोई कहीं भी जा सकता है तो इस द्रश्टी से मैंने उदारी करण वैश्वी करण को समझने की में दुश्य एक गाउं हो गया है तो मेरे मन में जो प्रश्न आता है वो और जो हो रहा है वो दोनों को जब मैं देखने की कोशिश करता हूं तो पता चलता है कि ऐसा तो कुछ भी नहीं हो रहा है अगर हम globalization का सही अर्थ माने तो भारतिय माननिता में और भारत की संस्कृति म सब्विता में वसुदहव कुटुमबकम कहा गया है कि सारी वसुदहव पूरी प्रत्वी हमारा एक परिवार है कुटुमब है जिसमें हर कोई स्वतंत्र है अपनी एक्षा से दूसरों की सीमाओं का सम्मान करते हुए कुछ करने के हैं हमारी तो भारत की माननिता कुछ इस अमरीका और यूरोप की तरफ से दुनिया के गरीब देशों को जिवर जस्ती दवा कर एक तरफा उनको अमरीका और यूरोप की वस्तों का सेवाओं का दाजार बनाने की तैयारी और कोशिश हो रही है जब हम सही वैश्वी करण की बात करते हैं तो उसका मतलब यह है कि जिसके पास जो कुछ है तो जैते हैं न कि दुनिया में अभी भारत में हमारे बरतमान प्रदान منत्री डॉक्टर मन मोहनसिंग इस वैश्वी करण उदारी करण के बहुत बड़े पैरोकार हैं और बहुत बड़े समर्थक हैं वो हमेशा एक तर्क देते हैं कि दुनिया में सभी लोगों को सस्ती और अच्छी वस्तूओं का खरीदने का और उपभूख करने का अधिकार है तो ठीक है किसी देश के पास बहुत अधिक मात्रा में सस्ती और अच्छी वस्तूओं हैं तो वो दूसरे देश में जाकर उनको बेचे लेकिन इसके विपरीत अगर किसी देश के पास बहुत अच्छा और सस्ता श्रम है तो वो भी किसी दूसरे देश में जाकर बेचे एक तरफ बस्तुएं हैं, एक तरफ श्रम हैं और एक तरफ पूजी है अगर किसी देश के पास बहुत सरपलस में पूजी है बहुत अधिक मात्रा में पैसा है जो पिछले 500-700 वर्षों में किसी एतियासिक प्रक्रिया के तहत इकठा हुआ है जिसे यूरोप और अमेरिका में तो वो तो स्वतंत्र हैं अपना पैसा लेकर कहीं भी जाने के लिए कहीं भी लगाने के लिए कहीं भी इनवेस्ट करने के लिए और सारे के सारे नियम काईदे कानून उसी हिसाब से बन रहे हैं डबलू टीओ की विश्व व्यापार संगठन की अंतराश्वी मुद्राकोश और विश्व बैंक की जो शर्ते हैं वो कुछ इस तरह की हैं कि अमीर देश अपनी पूजी को लेकर किसी भी देश में जाएं कुछ भी उत्पादन करें विक्री करें और मुनाफा लेकर अपनी देश में आये तो जब भी उनसे ये बात होती है कि आप अपनी पूजी लेकर दुनिया के अगर किसी भी देश में जा सकते हैं तो जिन देशों के पास पूजी के बारे में बात करूं, तो हमारे पास पूझी अधिकता में नहीं है, क्योंकि एक एक इतिहासिक प्रक्रिया के तहट पिछले 500 साल में हमारी पूझी को लूटा गया है। गुलाम बनाकर कभी अंग्रेजों के द्वारा, कभी फ्रांसीसियों के द्वारा, कभी डच लोगों के द्वारा, कभी स्पैनिश लोगों के द्वारा, समय समय पर हमारे देशों को, हमारे जैसे देशों को गुलाम बनाकर हमारी पूझी को लूटा गया तो हमारे पास तो सर अद्रिक्त श्रम को अद्रिक्त लेवर को लेकर दुनिया के किसी भी देश में जाएं और उनको वहां हम काम पे लगाएं और उनके श्रम का जो मुल्य मिले वो भारत में लेके आएं। इसका अर्थिये है कि हम हमारा दर्वाजा अगर विदेशी पूजी के लिए खोलते हैं तो अमरीका और यूरोप के देशों के दर्वाजे हमारे श्रमिकों के लिए क्यों न खुले जिसके पास जो सर्प्लस है वो अपना बेचे बाजार में तो योरोप और अमेरिका के पास वस्तूओं की अधिक्ता है और पूंजी की अधिक्ता है क्योंकि वो मास प्रोडक्शन वाले लोग हैं तो अपनी वस्तूओं और पूंजी को लेकर अगर वो हमारे यहां आना चाहते हैं तो हमारे पास शरम की अधिक्ता है क्योंकि जनसंख तो हमारे मजबूरों को उन देशों में जाने की खुली चूट होनी चाहिए। नी चाहिए भारत के नागरिकों को दूसरे देशों में जाने के लिए वीजा की आवश्यकता क्यों होनी चाहिए क्योंकि हमारे पास श्रम है उनके पास पूजी है दुनिया में दो ही चीजे होती है जो उतपादन में मदद करती है या तो पूजी मदद करती है या श्रम मदद करता है और पूजी अकेले तो कुछ नहीं करती बिना श्रम के बिना लेवर के पूजी तो कुछ नहीं कर सकती क्योंकि वो तो अपने आप में ब्रत वस्तु है उसमें तो जान नहीं है जीवित नहीं है तो हमारे पास जो जीवित है वो हमारा श्रम है तो हम हमारे नागरिकों को श्रमिक बना कर करोणों की संख्या में अमरीका क्यों न भेज दे मान लीजे हमारे 20 करोण श्रमिक है अमरीका उनको ले ले हमारे पास 50 करोण श्रमिक है यूरोप के देश उनको ले ले तब हम उनके देश की पूझी ले ले तो बात बराबर बैठती है और तब हम उसको globalization कह सकते है कि भाई तुमारे पास कुछ अधिक है तो तुम दे रहे हो हमारे पास कुछ अधिक है तो हम दे रहे हैं तुमको ये लेंदेन अगर बराबर के स्थर पर होता है तब तो कुछ ठीक बैठता है और उसको हम globalization कह सकते हैं लेकिन अभी क्या हो रहा है वास्तविक्ता ये है कि हमारे श्रमिक अमरीका ना जा सकें योरोग के दिशों में ना जा सकें उसके लिए इतने कठोर वीजा के नियम बढ़ाए गए हैं कि आप आसानी से वीजा ले न सकें भारत में हर साल पचास लाख से जादा नागरिक अमरीका के वीजा के लिए application देते हैं और उन मेंसे 45 लाख को एक ही बार में reject कर दिया जाता है पांच लाख मेंसे selection किया जाता है और उस मेंसे मुश्किल से एकाद लाख को या उससे भी कम 87,000 को बीजा दिया जाता है तो हमारे यहां से नागरिक उनके यहां नहीं जा सकते लेकिन उनके यहां से पैसा हमारे यहां आ सकता है अच्छा जब इन देशों के साथ इस तरह की बात होती है तो वो एक तर्क देते हैं तो ये कहते हैं कि अगर हम भारत और भारत जैसे विकाशशील देशों के श्रमिकों के लिए अपने दरवाजे खोल देए तो हमारे देश में तो ओवर पॉपुलेशन हो जाएगा लेकिन उनकी ये बात सच नहीं है ये बहुत बड़ा जूट है क्योंकि वो देश बहुत कम पॉपुलेशन वाले है पहले से ही तो इसलिए ओवर पॉपुलेशन होने का कोई कारण वहां दिखाई नहीं देता मैं आपको एक्तुलात्वक तरीके से समझाता हूँ भारत में 110 करोड लोग रहते हैं लगभग इस समय और हमारा जो कुल छेतरफल है उससे दो गुना जादा छेतरफल अमरीका के पास है अमरीका का छेतरफल पूरे देश का हमारे भारत से लगभग दो गुना जादा है और अमरीका में मातर 30 करोड लोग रहते हैं इसका मतलब ये है कि अमरीका में अभी भी 30 करोड लोग और रह सकें इसकी गुंजाईश है तो क्यों नहीं अमरीका की सरकार अपने सारे दरवाजे खोल कर दुनिया के देशों से कहती है कि तुम हमारी पूजी लो और अपने श्रमिक हमें दो तो भारत से 30 करोड श्रमिक हम अमरीका भेज़द है हम भी थोड़े बैलेंस हो जाएं वो भी थोड़े बैलेंस हो जाएं लेकिन अमरीका 30 करोड तो छोड़ दो 3,000 लेने को तयार नहीं अमरीका से भी ज़्यादा छेत्रफल कनाडा देश का है कनाडा का छेतरफल तो अमरीका से भी जादा है भारत से तो लगबत तीन गुने से जादा है कनाडा और आबादी उनकी बहुत कम है आप जानते हैं कि कनाडा की कुल आबादी तीन करोड से भी कम है तो तीन करोड की आबादी है और भारत से तीन गुणा छेतरफल है हम भारत के 110 करोड लोग जितने छेतरफल में रहते हैं कनाडा में 330 करोड लोग रह सकते हैं तो क्यों नहीं कनाडा की सरकार अपने सारे दर internationally खोल कर भारत और भारत जैसे श्रविकों को क्यों नहीं आमंत्रित करती करणा के आगे चलें आस्ट्रेलिया की बात करें आस्ट्रेलिया का छेत्रफल भी भारत से धाई गुना जादा है और आस्ट्रेलिया की कुल आवादी मात्र दो करोड है और हमारी कूल आवादी 110 करोड है माने जितनी छेत्रफल में 110 करोड लोग रहते हैं उतने छेत्रफल में आस्ट्रेलिया में 2500 करोड लोग रह सकते हैं तो आस्ट्रेलिया की सरकार अपने दरवाजे क्यों नहीं खोलती भारत के सभी शर्मिकों के लिए कि आप आओ है लोबलाइजेशन हो रहा है और एक उधारण देता हूं और तो क्यों नहीं न्यूजिलेंड की सरकार ये कहती है कि आप आओ आपके लिए सारे दर्वाजे खुले हैं हमारे पास पुची ज़ादा है, आपके बाश्रम ज़ादा है, आप अपने श्रमिकों को न्यूजिलेंड भेज दो हम उनको खपा लेंगे क्योंकि हमारे पास बहुत सारे रिसोर्स भी हैं और बहुत जमीन भी है और ये जो New Zealand है, Australia है, Canada है ऐसे दुनिया में 145 देश हैं जिनकी जनसंख्या एक करोड के आसपास है और ये 145 देश एक करोड के आसपास की जनसंख्या में रहते हैं और भारत और चीन जैसे जो देश, दो देश, जहांकि कुल जनसंख्या लगभग 2500 करोड के आसपास है वो इन से कम छेतरफल में रहते हैं तो चीन और भारत के पास श्रम बहुत है, एशिया के पास श्रम बहुत है तो एशिया के श्रमिकों के लिए योरोप और अमेरिका के दरवाजे खुलें तो हम उनकी पूजी के लिए अपना दरवाजा खुलें तब तो बात बनती है ग्लोबलाईजेशन उदारी करण, वैश्री करण, जिसको हम इमानदारी से कहें लेकिन अभी क्या हो रहा है अभी ऐसा नहीं हो रहा है अभी जो हो रहा है पिछले 12-15 वर्षों से वो ये कि भारत के श्रमिक और चीन के श्रमिक बंगलादेश के श्रमिक या पाकिस्तान के श्रमिक योरोप के देशों में घुस नहीं सकते इतने कठोर वीजा के कानून पिछले दस बारे वर्षों में बनाए गए और ना सिर्फ कठोर कानून बनाए गए हैं बलकि वेईवानी भी शुरू की गई हैं वेईवानी क्या शुरू की गई हैं मैंने आप से कहा कि 50 लाख हिंदुस्तानी हर साल अमरीका के लिए वीजा अनले हैं क्योंकि अलग अलग कटेगरी के वूजा है और अलग अलग तरह की फीज है तो हम सामने जरूप से माने कि 500 लाख की फीज एक अप्राम के साथ रहने हैं तो पचास लाख एप्लिकेशन में 500 लाख का मड़िप्लिकेशन कर लैं तो आँक कल पना करें कि हम हजारों लाखों करोडों डॉलर वीजा एप्लिकेशन फीज के साथ दे रहे हैं तो जब वीजा हमारा रिजेक्ट किया जा रहा है तो इमांदारी के साथ हमारी फीज वापस होनी चाहिए लेकिन अमेरिका की कोई भी एमबैसी हमारी वीजा फीज को वापस नहीं करती है इसका मतलब ये है कि अमरीका की सभी एमबैसी यां पूरी बेईमानी के साथ इस देश को लूटने में लगी हुई ये मांदारी तो ये है कि अगर आप हमारा वीजा नहीं दे सकते तो फीज वापस कर दो और कह दो कि भी आप अमरीका जाने के लायक नहीं है लेकिन हमारी फीस भी नहीं देते तैसा भी रख लेते हैं अपमान करके हमको एमबैसी से निकाल भी दिया जाता है फिर भी हम वहाँ लाइन लगा के खड़े रहते हैं मैंने बहुत दुखत दरश मेरी आँखों से बार बार देखा है दिल्ली, मुंबै, कलकत्ता, मदरास में भारत के लोग गुलामों की तरह से अमरीका एमबैसी में वीजा के लिए लाइन लगाते हैं जिसे भेड़ भकरियां लाइन लगाती है और उनके साथ इतनी बत्तमीजी और इतने अपमान का विवहार किया जाता है कि वो सुसाइट कर लेना वहाँ जादा सम्मान जनक होता है हर छोण अपमान करते हैं आपको इंटर्वियू के लिए बुलाया जाएगा और बहुती बत्तमीजी के साथ आपसे सवाल किये जाएगे और सिर्फ इतना ही अपमान नहीं करते हैं आप गलती से वीजा पा गए और अमरीका के हवाई अड़े पर पहुँच गए तो आपके कपड़े उतार सकते हैं और पूरे के पूरे उतार सकते हैं और ये कोई साधरन आदमी के साथ होता हो तो हम चलो मान लेते हैं लेकिन ये हमारे रक्षा मंतरियों के साथ होता है मुख्य मंतरियों के साथ होता है अभी थोड़े दिन पहले आप जानते हैं कि इस भारत देश के मद्य प्रदेश के मुख्य मंतरी श्री बाबुलाल गौर अमरीका प्रवास पे गए और हवाई अड़े पर सारे कपड़े उतर वाली और श्री बाबुलाल गौर कहते हैं खुद कि मैं सिर्फ अंडर्वियर पहने हुए था वाकि सब उतारना पड़ा इसी तरह से हमारे देश के एक बहुत बड़े समाजवादी नेता जॉर्ज फर्नांडी जब भारत के रक्षा मंतरी की हैसियत से अमेरिका गए तो उनके सारे कपड़े उतार दिये सिर्फ अंडर्वियर पहने रहे गए तो भारत के रक्षा मंतरी का भारत के मुख्य मंतरी का किसी भी हवाई अड़े पर कपड़े का उतार दिया जाना ये इस बात को बताता है कि उनकी जो मान सकता है हमारे प्रती गुलामी वाली वो अभी गई नहीं है वो हम वो अभी भी गुलाम मानते हैं तो फिर globalization कैसे हो सकता है जो भी कुछ हो रहा है वो Americanization ही हो रहा है वहां से तो सब कुछ यहां आए वहां की कंपनियां यहां आए, वहां की सेवा करने वली संस्था यहां आए, वहां के विशेशद यहां आए, डॉक्टर्स आए, चार्टिड अकाउंटेंट्स आए, इंजिनियर्स आए, वहां के एड्वोकेट्स भारत में आए, सब कुछ वहां का यहां आए, वहां की दाल आए, चावल आए, चना आए, मटर आए, वहां की सबजियां आए, सब कुछ, यहां से कुछ ना जाए वहां, वहां की संस्कृति आए, वहां की सब्विता आए, वहां की परंपर आए, सब कुछ आए, यहां से कुछ ना जाए वहां, तो यह तो कुछ globalization नहीं है, और यह तो क करना सीखें तो हमारे यहां संस्कृती में बहुत विस्तार पूर्वक कहा गया वसुदैव कुटुम्बकम मतलब पूरी दुनिया आपके लिए परिवार जैसी है माने दुनिया के साथ आप परिवार जैसा व्यवहार करें तो परिवार में जिस तरह का व्यवहार होता है वै जानते हैं कि आप गुलाम हैं, पहले भी थे, आज भी हैं, और आपकी गर्ज हैं जो आप अमरीका आने के लिए वीजा Apps लगाते हैं, अमरीका सरकार की कोई गर्ज नहीं है आपको बुलाने की, तो ये तो एक तरफा मामला है, ये तो दो तरफा है नहीं, तो एकतरफा मामले में तो ना तो liberalization होता है, उधारी करण होता है, ना तो वेश्वी करण होता है, उसमें जो होता है, वो करण वो होता है, जिस देश से सब कुछ आ रहा है, और यहां से कुछ नहीं जा पारा है, यहां से कुछ भी हम भेज़ें, जैसे हम अंगूर भेज़े आम भेज़ें, टमाटर भेज़ें, गाजर भेज़ें, मूली भेज़ें, तो वहाँ से reject हो जाता है और वो आरोप ये लगाते हैं कि आपने इसमें बहुत यूरिया, बहुत बीएपी, बहुत सुपर फॉस्पेट मिला दिया, बहुत सारा पेस्टिसाइड मिला दिया, अब ये जहर हो गया है तो भारत का तो हम ये नहीं ले सकते हैं आम भी ना विक सके, गाजर टमाटर मूली भी ना विक सके तो ये सारा मामला जो है ना तो वैश्वी करण का है ना उधारी करण का है ये सारा अम्रीकी करण का है और इस अम्रीकी करण को हमारे देश के वर्तमान प्रधान मंतुरी ने और हमारे देश के वर्तमान वित्य मंतुरी ने दोनों ने अलग-अलग समय पर बिलकुल ठपा लगाते सिद्धे कर दिया कि हम जो कर रहे हैं वो बास्तम में भारत का गुलामी करण ही है मैं आपको इसका इत्लिव सुधारण देता हमारे वर्दवान प्रधान मंत्री डॉक्टर मलमाहन सिंग आठ जुलाई 2005 को लंडन गए लंडन में एक बड़ी विश्व विद्याले है उसको ऑक्सफोर्ड कहते हैं हमारे प्रधवरतमान प्रधान मत्री ऑक्सफोर्ड में पढ़े हैं ऐसा वो बड़े गर्व से कहते हैं ठीक है अब वो जो ऑक्सफोर्ड ने उनको एक डॉक्टरेट का डिगरी दिया एक तो वो पहले ले चुके हैं पीएजडी करते हुए अभी एक दूसरा डॉक्टरेट उनको दिया ऑक्सफोर्ड विश्व विद्याले ने सम्मान के रूप में तो उस डिगरी को लेने के लिए वो गए और वहां जो कारिकरम था वोक्सफोर्ड उन्वरसिटी में उसमें उनके साथ मंचफर बृटेन की महरानी भी थी बृटेन के प्रधान मंतरी भी थे टौनी ब्लेयर और बृटेन की सरकार के कुछ महत्तुपूर अधिकारी भी थे महरानी का जैसा आप जानते हैं बृटेन में आज भी राजा के जैसा ही रुत्वा है उनका जो कुरसी होता है वो सबसे उंचा बनाया जाता है बागी सब का कुरसी उससे नीचा रहता है तो मनमहौन सिंग और टॉनी ब्लेर का कुरसी नीचा था रानी का कुरसी उचा था तो थोड़े उचाई के पोडियम पर वो बैटी हुई थी पेडेस्ट्रल पे मनमहौन सिंग सहाब ने 44 विरिट वहाँ भाशन दिया तो मैं तो दंग रह गया मनमहौन सिंग ने अपने 44 विरिट के पूरे भाशन में जो कुछ कहा वो किसी भी स्वाविमानी भारती के लिए शरम से डूब मरने जैसा है उन्होंने कहा कि हम भारतवासियों से तो बहुत बड़ी गलती हो गई जो हमने अंग्रेजों को भगा दिया अपने देश में से ये उनका Oxford University में भारत के पुरधान मंत्री के रूप में वक्तव दे है कि हम से तो बहुत बड़ी गलती हो गई जो हमने अंग्रेजों को भगा दिया तो क्यों हो गई ये गलती तो वो कह रहे हैं कि अंग्रेजों की सब्विता ने तो हमको बहुत कुछ सिखाया है अंग्रेजों की संस्कृती से तो हमको बहुत कुछ सीखने को मिला है अंग्रेजी सिक्षा से तो हमें बहुत कुछ लाब हुआ है अंग्रेजी विज्ञान और तक्णी कीने तो हमें बहुत उंचा उठाया है हम तो भारतवासी अंग्रेजों के आने के पहले अंदकार यूग में रहते थे अंग्रेजों ने हमको प्रकाश में लाया तो इसलिए अंग्रेजों की सब्विता, उनकी संस्कृति, उनकी परंपरा, उनकी भाषा, उनका रहिन सहिन और उसके भी आगे जाकर उन्होंने कहा कि अंग्रेजों की नियाए विवस्था न होती तो हमको तो मालूम नहीं था नियाए कैसा होता है जो अंग्रेजों की अंग्रेजी नहीं होती तो हम तो दुनिया के ग्यान से बिलकुल वंचित थे हमको तो ग्यान भी नहीं होता इतनी बातें 44 मिनट में वो बोल गए उनका जो पहला ही वाक्य है अगर हम उसको ठीक से समझे की कोशिश करें कि हमसे तो गलती हो गई जो हमने अंग्रेजों को भगा दिया इसका सीधा सा मतलब ये है कि अंग्रेजों को भगाने वाले जितने भी भारतिय थे वो सब मनमोहन सींग की नजर में गलत है अर्थात महात्मा गांधी गलत है वगत सींग गलत है उधम सिंग गलत है, चंदर शेकर आजाद गलत है, तात्या टोपे गलत है, जहासी किरानी गलत है, कितूर चनम्मा गलत है, भारत में 6,40,000 करांतिकारी थे, जिनोंने अंग्रेजों को भगाने के लिए अपना वलिदान किया, उन सब का अपमान मनमहन सिंग ने एक वाक्य में कर दिया, कि हम से तो गलती हो गई जो हमने अंग्रेजों को भगा दिया, नहीं भगाते तो शायद और अच्छा होता भारत, जो आज का भारत है, ये और अच्छा होता, और अच्छा होता माने, मनमहन सिंग की नजरों में भारत और 1947 से 2005 तक अंग्रेजों का ही गुलाम रह मनमहन सिंग की नजरों में विकास करता हुआ एक देश होता क्योंकि विकास करना तो हमने अंग्रेजों से ही सीखा यह मनमहन सिंग की पक्की माननिता है यह उसको एतिहासिक संदर्व में तो नहीं लेकिन अर्थ शास्तर के रूप में वो सिद्ध करते हैं अपने सभी जिसको आप टौर्च लेके ढूड़ो जो इतना पक्का अंग्रेज होगा अंग्रेज भी सोचेंगे तो अपने पर शरम करेंगे कि हमसे जादा पक्का अंग्रेज तो यह है जो भारत का प्रधान मिंत्री रहते हुए यह सब करता है आजा चावालीस मिनिट का भाशन बोल देने के बाद जब उनको डिगरी दी गई तो उसके एक कदम आगे जाकर उन्होंने क्या किया मैं आपको कहा ना कि विक्टोरिया जो उनकी रानी है वो बैठी हुई थी उसका मंच थोड़ा उचा था तो मनमहन सिंग उसके पास गए लिट्रली घुटनों के बल उसके सामन में बैठे और वो कागज हाथ में लिए हुए जैसे हम किसी बगवान के सामने घुटने में बैठकर वो जो प्रणाम करते हैं अहमन महन सिंग ने ठीक उसी अदामे स्टाइल में विक्टोरिया को प्रणाम किया घुटनों पे बैठकर आगे जुखकर इतनी गुलामी अभी तक भारत में है प्रणानमंत्री इस तरकी नेता में अगले दिन लंदन के बहुत सारी अखवारों में बहुत कुछ छपा और एक अखवार में तो सीमा दोड़ कर लिखा कि अभी हमें सोचना पढ़ीगा कि भारत आजाद हो गया है हमारी गुलामी से एक अखवार में लिखा कि अगर मनमोहन सिंग एक व्यक्ति के रूप में इंग्लेंड आएं लंदन आएं और उनको कोई डॉक्टरेट दी जाए और उसको वो स्वीकार करें और रानी के चरणों में बैठ़ का प्रणाम करें तो वो सामन्य है सामन्य व्यक्ति के रूप मे लेकिन भारत के पुर्धानमंत्री के रूप में अगर वो आए हैं और इस तरह का विभार करते हैं तो हमें ये सोचना पड़ेगा कि भारत सुतंत्र हो गया है ये जो मानसिक्ता है ये मनमोहंसिंग तो मैंने एक निमित रूप में नाम लिया है आपको समझ में आ जाए जल्दी क्योंकि ये ततकाल की घटना है लेकिन ये घटना सिर्फ एक मनमोहंसिंग के साथ नहीं है ये भारत के उन सभी नेताओं के साथ है जो पश्चिम को विशेश रूप से यूरोप को अपना दिशादिरशक मानते हैं और मानते हैं कि जो कुछ अच्छा होगा वो पश्चिम से ही होगा यूरोप से ही होगा इस तरह की बात जो मनमोहंसिंग ने अभी की है ये कोई असामाद भी नहीं है भारत में क्योंकि पिछले आजादी के लगबक साथ वर्षों में कई प्रधान मंतुरियों के मूँ से हमने इस तरह की बाते सुनी हैं हमारे पहले प्रधान मंतुरी पंडित जवारलाल नहरू तो बार-बार संसद में कह रहे हैं कि भारत को यूरोप जैसा बनाना है उसके लिए जो करना पड़े हम करेंगे बनाना है यूरोप के जैसा और इसको उन्होंने 1953 में सुईकार किया है उनकी एक चित्थी है जो कनाड़ा के प्रधान मंतुरी को उन्होंने लिखी है और उस स्वदेशी और स्वावलंबन की रास्ते पर जाए मैं चाहता हूं कि भारत यूरोप जैसा बने इसमें हमारे उनके बहुत मत्वेद हैं वो कनाड़ा के प्रधान मंतुरी को कह रहे हैं और इतना ही नहीं आगे पत्र में तो वहां तक कह गए हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि महात्मा गांदी का धिमाग खराब हो गया यह शब्द है जो पंडित नहरू ने लिखे हैं गांदी जी के प्रतिम और पत्र की अंतिम वाकिक तो उनकी इतनी खराब है वो कहते हैं कि यह खूसट बुढधा जो शब्द इस्तेमाल किया है यह खूसट बुढधा जितनी जल जल्दी चला गया हमारे लिए उतना अच्छा बने नहरु जी को इस बात का कोई गम नहीं है कि गांदी जल्दी चले गए 1948 में ही मर गए वो पत्र की फोटो कॉपी मैंने बहुत समाल के रखी हुई है कनाडा के प्रधान मंत्री को भारत के प्रधान मंत्री द्वारा लिखा गया पत्र 1953 में 22 जुलाई की तारीक है कराड़ा के प्रधान मंत्री ने गलती से कहें या जान बूच कर कहें उस पत्र को अपनी ओडो बाइग्राफी में अभी छाप दिया है और वो थोड़े दिन में भारत में किताब बन के आएगा तो उस पे बबाल होने वाला है और जवाब देना पड़ेगा तो नहरु जी खुद मानते हैं कि मेरे गांदी जी से मतवेद हैं विकास के सवाल पर और बाद में नहरु जी का जो भारत की संसद में अलग-अलग समय पर दिये गई वाक्तवे हैं जैसे उन्होंने एक बार बहुत लंबा भाशन दिया है भारत की संसद में गाय के बद को रोकने के प्रशन पर गोवद रोकने के प्रशन पर तब लंबे भाशन में उन्होंने कहा है कि आजादी के पूर्व ने कहा था कि गाय हत्या बंद होनी चाहिए लेकिन जरूरी नहीं है कि आजादी के बाद वो होई जानी चाहिए और वो कहते हैं कि मैं संसद के सभी संसदों को विरमर्दा पूर्वक अपील करता हूँ कि ये गोवद को रोकने के लिए जो कानून बनने जा रहा है इसको वो पास ना होने दे अगर ये पास हुआ तो मुझे इस्तीफा देना पड़ेगा तो उनसे जब बात की जा रही है कि आपको क्या तकलीफ है भारत की गाए की रक्षा हो इसमें आप क्यों परिशान हैं तो नहिरू जी कहते हैं कि ये विश्व के लोग हसेंगे हमारे उपर दुनिया हसेगी कि हम गाए बचाने में लगे हुए दूनिया हसेगी माने यूरोप हसेगा हमारे उपर कि हम गाय बचाने में लगे हूँ क्योंकि यूरोप में तो गाय को काट के ही खाया जाता है दूद के लिए गाय को यूरोप में पाला नहीं जाता है ये ठीक है कि वो दूद दे देती है तो वो बाई प्रोड़क्ट है लेकिन मुख्य तो गाए का मास है तो दुनिया के यूरोप और अमेरिका के लोग तो हसेंगे और हमको तो यूरोप जैसा ही होना है तो गोहत्या क्यों बंद हो नीचे ये भारत में तो ये एक विचार है ये मैंने तुलना इसलिए की है कि ये मनमोहन सिंग महुदे ने जो कुछ बोल दिया है वो कोई आश्यरी की बात नहीं है क्योंकि भारत में पिछले साथ साल से ये बोला जा रहा है अगर नहरूजी के बोल सकते है तो मनमोहन सिंग के बोलने में क्या तकलीफ है और आप कहेंगे जी ये नहरूजी और मनमोहन सिंग तक सीमित है तो ये ऐसा नहीं है भारत में पिछले साथ वर्षों में जो प्रधान मंत्री हुए है उन मेंसे दो तीन को छोड़कर सब ही इसी विचार के हैं मानसिक्ता के हैं और प्रधान मंत्री से भी जादा पिछले साथ वर्षों में भारत की योजना बनाने वाले जो बड़े अर्थ शास्त्री हुए है या योजना आयोग के अध्यक्ष उपाध्यक्ष रहे हैं वो तो इससे भी जादा बड़ी मानस जैसे बरतमान में योजना आयोग के अध्यक्ष तो हमेशा रुरान मंत्री होते हैं लेकिन मुख्य काम उपाध्यक्ष करता है तो मॉन्टेक सिंग अहिलू वालिया इस समय उपाध्यक्ष है वो कहते हैं कि नहरुजी जितनी तीवरता से भारत को यूरोप बना सकते थे उससे ज़्यादा मैं चाहता हूँ कि और जादा तेजी से भारत यूरोप बने तो बरतमान में भारत के योजना आयोग के उपाध्यक्षों या प्रधामन्त्री हो या प्रधान मंत्री के मंत्री मंदल में के चिदमबर्म जो बित्य मंत्री है यह तो 1996 में जब लंदन थे 24 अक्टूबर को तो इन्हों ने अंग्लेंड की बहुत सारी कंपनियों के अधिकारियों के सामने कहा था वो रिकॉर्ड पर है कि हमने 400 साल पहले अंग्रेजों को बुलाया और इस्ट इंडिया कंपनी के लिए दरवाजा खोला तो अब फिर से हम दरवाजा खोलना चाहते हैं आप आईए और भारत को लेके जाए हम प्लेट में रखके भैट करते हैं आपको तो इस तरह की जो मानसिक्ता है इसमें व्यक्ती महत्तुका नहीं है विचार महत्तुका है वो मनमहन सिंग ये कहते है, चिरंबरम ये कहते है, मॉन्टेक सिंग एलुवालिया ये कहे, या कभी पंड जवारलाल नहरू ये कहे, या कभी कोई XYZ और कहे, व्यक्ति का महत तो इसमें नहीं है, विचार क्या है वो समझने की है, और विचार बहुत ताकत के साथ भारत के सत् हुआ है कि यूरोप जैसा ही होना अंतिम लक्ष है हमारा, अमरीका जैसा ही होना अंतिम लक्ष है हमारा, मेरे मन में पिछले 10-12-15 वर्षों से ये विशह बहुत तेजी से घूमता रहा है, कि अगर हमारी सत्या व्यवस्था और प्रतिश्थान के मन में ये पक्का बैठ ग चाहते हैं और बिना समझ के होएंगे तो शायद इसमें कश्ट ज्ञादा आएगा, समझ के साथ होएंगे तो शायद बेहतर हो जाएगा तो मैंने सोचना शुरू किया कि जिस योड़ोप और अमरीका जैसा होना नहरू जी चाहते रहे हैं, आज के मरमोर्म सिंग चाहते है मौन्टेक सिंग एलुवालिया चाहते हैं या ऐसे और भी बहुत सारे राजनेता होंगे जो भारत की संसद में अलग-अलग समय पर बोलते रहे हैं अनेक अनेक दूसरी पार्टियों में हैं बीजेपी में ऐसे कई नेता हैं जो भारत को अंग्रेज और यूरोप जैसा ही देखना चाहते हैं अपने तरीके से Congress में ऐसे बहुत है और अब जनतादल में भी ऐसे बहुत हैं समाजवादी पार्टी में भी बहुत हैं और अब तो Communist के बीच में भी एक ही लॉबी है वो ये कहती है कि भारत को होना तो Europe और अमेरिका की ही तरह से है लेकिन माक्सवाद के रास्ते पर सामेवाद के रास्ते पर होना तो आपको वैसा ही है लेकिन माक्सवाद से होकर सामेवाद से होकर आप वहां तक जाईए और दूसरी जो लॉबी है वो ये कहती है कि कैपिटलिसम के रास्ते से वहां तक जाईए तो तो या तो आपको पूजी बाद से होते हुए यूरोप और अमरीका तक जाना है या माक्सबाद से होते हुए यूरोप और अमरीका तक जाना है लक्ष वही है रास्ते अलग अलग है तो ऐसी परिस्तिती में मेरे मन में एक विचारा आया कि ये गांदी जी क्या कहते है यूर पुस्तक है और मेरी विनम्र प्रार्थना है आप सब पढ़ें तो बहुत अच्छा है तो उनके बारे में बहुत सारी जो गलत फैमिया समाज में है वो दूर हो जायशा है उस पुस्तक में गांदी जी लिख रहे हैं कि ये यूरोप और अमेरिका की जो सब्धिता है ये तो बिलकुल शैतानी सब्धिता है शैतान शब्ध उन्होंने इस्तेमाल किया है और गांदी जी के सामने बहुत बार उस पुस्तक को रखकर पंडित नहरु ने और भारत के कई मिताओं ने आपक्ति उठाई है कि आपने इतना कड़ा शब्ध क्यों लिखा है कि ये शैतानी सब्धिता को समझने में अपने जीवन के उस दिन से जिस दिन से मैं लंदन आया गांदी जी जब लंदन गए है पढ़ाई करने के लिए और वापस आये हैं तो वो कह रहे हैं कि इस पूरे समय को मैंने इस सब्धिता को समझने में ही लगाया है और मेरी जो समझ बनी है सब सब्दिता के भारत में कभि किसी पुराने काल और राक्षती बीजुक लेगा, वह गाल गांदीजी में नहीं पारिये की दिपनी है, कि दधसल रहर जिसखे वे वी तेक नहीं दूपनि अ-ब मारी मिजनी की है.. वो टिपणी ये है, वो ये कह रहे हैं कि ये जो पार्लेमेंट प्री डेमोक्रेसी है, संसदिय लोकतंत्र जो हमने इंग्लेंड से उधार ले लिया है, या इंग्लेंड ने जबरजस्ती हमारे ऊपर ठोप दिया है, ये तो किसी वैश्यावरती से भी नीचे गिरा हुआ है, गांदी जी कहते हैं कि वैश्यावरती करना संसदिय लोकतंत्र में जाने से बहता है, इतने कड़े शब्द हैं उनके, और भारत की संसद उस समय बन रही है, जब गांदी जी आये हैं, उनीसो चौदे में भारत आये हैं, तो संसद का ये निर्मान कारे चल रहा है, जो वर् कर दिया है, जिसमें फर्टिलिटी नहीं है, तो गांदी जी को कोई पूछ रहा है कि आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं, उनने कहा कि इस संसद में से जिसको हमने खड़ा कर दिया है डाचा, भारत के लिए कुछ भी शुब निकलेगा नहीं, इसमें से जो निकलेगा वो अशु बुही होका, और ये बात गांदी जी जो 1914-15 में कहे गए है, सं 2005 में सिद्ध हो गई है, अब इसमें सिद्ध होने के लिए और बहुत प्रदिक्षा करने की जरूरत नहीं है, कि इसमें से कुछ निकलेगा नहीं, प्रोस्टिट्यूशन बोल दिया, संसदिय लोग तंत्र को और European American Civilization को बोल दिया कि ये शैतानी सभिता है, शैतान की सभिता, राक्षसों की सभिता भी इससे कुछ अच्छी हो सकती, ये उससे भी गिरी होई है, गांदी जी की यही एक पुस्तक पढ़कर मेरे मन में तीवरे जिग्यासा पैदा हुई कि गांदी जी ने जिस European सभिता के बारे में ये शम्द इस्तेमाल किया और जिसको उन्होंने समझ लिया 14-15 साल में, इसको हम भी समझें, तो पहले मैं ढूंटा रहा कि गांदी जी ने European सभिता के बारे में कहां कहां क्या क्या लिखा है, लेकिन गांदी जी ने अपने पत्र में लिखा है, मीरा बेन जो ग समय मिला, फुर्सत हुई, तो विस्तार के साथ मैं पश्चमी सभिता के बारे में लिखूँगा, तुमको कोई आपत्ती तो नहीं होगी, तो मीरा बेन कह रही है कि बाकु उस सभिता से परिशान होकर तो मैं आपके पास आई हूँ, मुझे क्या आपत्ती होगी, मुझे त समय नहीं मिला, फुर्सत नहीं मिली और वो लिख नहीं पाए, येरोपी और परवपश्चमी सभिता के बारे में जादा वो कुछ कह नहीं पाए, सिर्फ संकेत भर कुछ उन्होंने कर दिये, बाद में मैंने ढूंडना शुरू किया कि गांदी जी के जो समकालीन है, दो कि भरपूर तरीके से नहीं लिखा, संकेत मात्र है, जैसे एक जैनेंद्र कुमार जैन बड़े हिंदी के लेखक हुए, गांदी जी से बहुत प्रभावित थे, पश्चिमी सभिता के बारे में उन्होंने कुछ लिखा है, अभी थोड़े तिन पहले हिंदी के बड़े लेखक का स्वर्गवास हुआ, श्री निर्मल वर्मा, उन्होंने थोड़ी कोशिश की है और पश्चिमी सभिता को जानदी जी की दरश्टी से देखने की लिखने की, लेकिन श्री निर्मल वर्मा ने पश्चिमी सभिता के बारे में दो-तीन फुटकर लेख लिखके हैं, कोई परभी हिंदी के लेखक हुए, कुछ कंणर के हैं, तमिल तेलगु में हैं, तेलगु के एक बड़े लेखक हैं, साश्त्री, वासुदेव शास्त्री करके, जो नाराइन ये पीवी नरसिमा राव मंत्री मंदल में कुछ समय तक उनके सलाकार में थे, वो भी कुछ लिख कर नहीं है, उनी से क्यों न लें? डाइरिक्ट उनी से लें? भारत का कोई लेकर कुछ लिखता है उसके बारे में, उससे अच्छा ये है कि पश्चिम के लेखकों ने अपनी सब्विता के बारे में जो लिखा है, उसी को एकठा करें। आप जानते हैं कि ये पूरी की पूरी पश्यमी सभ्विता या European सभ्विता या अम्री की सभ्विता जो भी नाम ले इसका सबसे बड़ा authority अगर कोई माना जाता है पूरी दुनिया में वो है प्लैटो प्लैटो के बारे में दुनिया के सभी दार्शनिक एक वाक्य कहते हैं और वो बहुत महत्तुका है वो वाक्य है the whole of the European civilization is a footnote of plateau the whole of the European civilization is a footnote of plateau मानि पूरी की पूरी European सभ्विता पश्यमी सभ्विता प्लैटो के footnote के जैसी है footnote तो आप सबस्ते हैं किताब के नीचे जो कुछ आपने लिख दिया है इसका माहिने ये है कि प्लैटो European civilization का सबसे बड़ा authority है मैंने प्लैटो को पढ़ना शुरू किया और प्लैटो की जितनी भी पुस्तके उपलब्द हैं बाजार में हिंदी में हो या अंग्रेजी में या किसी अन्य भाषा में मैंने कोशिश की है कि उसको मैं जानू तो जादा दर अंग्रेजी में उपलब्द हैं मैंने वो सब पढ़ना है और प्लैटो की जो सबसे महान पुस्तक मानी जाती है रिपब्लिक जिसके बारे में सारी दुनिया उसकी चर्चा करती है अच्छी करती है सॉक्रटीज, सुकराथ जो बहुत कुछ लिग गए अपनी सिविलाइजेशन के बारे में उनका मैंने कुछ इकठा किया देकारते, बहुत बड़े दार्शनिक हैं यूरोप के उनका बहुत कुछ इकठा किया लेविनिज, बहुत बड़े फिलोसफर माने जाते हैं उनका इकठा किया रूसो, जो modern philosophers में जिसकी सबसे बड़ी उचाई है पूरे यूरोप में रूसो, उनका लिखा हुआ सब इकठा किया और यूरोप की अलग-अलग विश्विद्यालियों में अलग-अलग समय पर उनकी सब्विद्या के बारे में जो researches हुए है, उनके papers भी कठे किये सबसे ज़्यादा research हुई है European civilization पर तो French में हुई है France की जो university है Lyon में जो सबसे बड़ी विश्विद्यालियों Paris University जो उसको कहते हैं उसमें सबसे ज़्यादा काम हुआ है European civilization पर वहां से कुछ papers इकठे किये उसके बाद थोड़ा बहुत लंदन में हुआ है Oxford में काम हुआ है वहां से इकठे किये और अमेरिका में जो सबसे बड़ी university मानी जाती हारवर्ड वहां से कुछ papers इकठे किये और इतने सारे papers सिकठा करके पुछले कई वर्षों से लगातार में पढ़ता रहा सबसता रहा नोट्स लेता रहा और कुछ लिखता रहा उन सब को समझ कर और देख कर जो पता चला तो बात बिलकुल सही है जो गांदी जी बोल गए कि ये शैतानी सब्विता है गांदी जी जो बोल गए है शायद वो कुछ कम बोल गए है इतना सब पढ़ने के बाद मुझे लगता है कि ये उससे भी जादा आगे गिरी हुई सब्विता है इस सब्विता के कुछ बिंदू मैं आपके सामने अभी लाना चाहता हूँ जिस यूरोपियन और अमेरिकन सिवलाइजेशन की तरफ हम अंधे होकर दौड रहे हैं हम से मतलब हमारी राज व्यवस्था हमारी जो पॉलिटिकल एकॉनमी है वो अंधा होकर जो दौड रही है और हमारे देश के जो राज चलाने वाले लोग है उसको मैं समझना चाहता हूँ कि इसमें बुराई क्या है और कुछ अच्छाई है तो वो भी दिखाई दे तो उस दृष्टी से मैंने थोड़ा तटस्त होकर उनके यहां से कुछ इकठा किया है मेरे अपने 15 साल का जो अभ्यास करम है इस विशय का वो ये बताता है कि किसी भी सभिता को अगर देखना हो ठीक से समझना हो तो उसकी प्राईवेट लाइफ आपको बता होना बहुत आवश्यक है क्योंकि जो सिविलाइजेशन होती है वो प्राईवेट लाइफ से शुरू होती है निजी जीवन जो होता है आपका वो आपकी सिविलाइजेशन को पूरी तरह से बताता है जो सारजनिक जीवन है वो सिविलाइजेशन को कई बार नहीं बताता है क्यों? क्योंकि सारजनिक जीवन में आप कई बार पाखंड कर रहे होते हैं ढोंग कर रहे होते हैं आप जो नहीं होते हैं उसको दिखाने की कोशुश कर रहे होते हैं तो सार्जनिक जीवन तो बहुत विवादास्पद हो जाता है निजी जीवन में विवाद नहीं होता क्योंकि वहाँ जो है वो हैं घर के अंदर आप जैसे हैं वो आपका प्राइवेट लाइफ बता देता है कि आपकी सिविलाइजेशन कैसी है तो यूरोपियन परिवार की या यूरोपियन समाज की और यूरोपियन समाज में मैं जबी भी कहूँगा तो अमरीका शामिल है जो जगजोर देते हैं कई बार स्वीकार नहीं होते हैं कई बार डाइजेस्ट नहीं होते हैं मुझको ये सारे तक्त्य डाइजेस्ट होने में बहुत साल लगते हैं और मैं मेरे गुरू जिनका नाम है शिरी धरंपाल जिनोंने मुझे इस काम में बहुत बड़ी मदद की उनके साथ इस विशह पर घंटों घंटों बहस करता रहा हूं पिछले 1997 से आज तक तो वो ये कहते हैं कि तुमको क्या तकलीफ होती है ये सब्धिकों सुईकार करने में जैसा वो है मैंने का मुझे जो बताया गया है यूरोप के बारे में और अमेरिका के बारे में वो इन तत्यों से बिलकुल उल्टा है तो उनने का कि सोच लो जो तुमें बताया गया है वो गलत है और जो अभी तुम देख रहे हो वो ही सच है तो मैं उनसे हमेशा ये बना के रखना था तो अंग्रेजों ने अपने बारे में योग बताया वो थोड़ा अच्छा ही होगा खराब क्यों बताएंगे खराब तो तुमको खोजना पड़ेगा अगर उनका पूरा सत्य देखना है तो तो वो जो कुछ दिखाई देता है वो गांदी जी के कहीं से बि घाटित करूं वो आप सब जानते हैं लेकिन ध्यान में लाने के लिए यूरोप जो है वो एक खास तरह के वातावरण में रहने वाला इलाका है खास तरह का वातावरण माने जहां ठंड बहुत होती है तापमान बहुत बार माइनस 20 डिग्री सेंटिग्रेट से भी नीचे और ज्यादा नीचे है तो कई बार माइनस 20 माइनस 40 डिग्री सेंटिग्रेट टेंप्रेटर हो जाए और वो दो दो तीन तीन महिने तक लगाता रहे तो आप कलपना करिए कि कैसा इलाका होगा भयंकर ठंड वाला बरफ वाला इलाका है यूरोप में 23 देश तो ऐसे हैं जह साल में 9 महिने सूरी का प्रकाश जमीन पर नहीं आता थे इस देशों में तो सूरी का प्रकाश नौ महिने तक जमीन पर नहीं आता परिणाम क्या होगा जिन देशों में 9 महिने तक सूरी का प्रकाश जमीन पर नहीं आएगा वहां की जमीन में घास का तिन का कैसे उगेगा तो यह कहता है कि बिना सूरी के प्रकाष के जमीन से अंकुरन नहीं होता वीज आपकितना भी ढालो लेकिन उसमें अंकुरन होने के लिए जो गर्मी चाहिए वो गर्मी सूरी ही देता है तो बीच तो आपने डाल दिया लेकिन अंकुरण की ताकत तो सुरी के प्रकाश में है 9 महीने तक सुरी का प्रकाश जिस छेतर में नहीं आएगा वहाँ 9 महीने तक तो जमीन में से कुछ नहीं होगेगा कि उसको काट कर हटाना उनके जिन्दगी का सबसे बड़ा काम है आज आप कनाडा चले जाईए इस समय आस्ट्रेलिया चले जाईए, न्यूजिलेंड चले जाईए, फ्रांस में चले जाईए तो वहां की सरकारों की बहुत सारी संस्थाएं और प्रसाशन बरफ हटाने के काम में ही राद दिल लगा रहता है ताकि सरक को चलने लायक बनाया जा सके और यूरोप में ज़्यादा तर घर जो होते हैं वहां दरवाजे दो तरह के हैं एक तो आपका फ्रंट डोर है और एक छट के उपर से है कई बार बरफ इतनी होती है कि सामने का दरवाजा बंद होता है सडक वाला तो चट के उपर के दरवाजे से जाना पड़ता है ऐसा इलाका है तो उससे मैं एकी बात आपके ध्यान में लाना चाहता हूँ बहुत ठंडी वाला इलाका है बहुत सर्दी वाला इलाका है ठंड सबसे ज़्यादा होती है गर्मी क्या होती है ये यूरोप के लोगों को अंदाजा नहीं है कभी तापमान गर्मियों में 30 डिगरी के ऊपर चला जाए तो हाई तोबा हो जाती है तो ऐसा एक छेत्र है विशेष छेत्र है ये अच्छा है, खराब है, मैं नहीं कह रहा हूँ मैं सिर्फ एक बात कह रहा हूँ कि वो एक विशेष छेत्र है जो बहुत ठंडी में रहता है तो एक कलपना मेरे मन में आती है जो सच दिखाई देती है लगातार लोग अगर ऐसे इलाके में रहते हैं तो शायद वो भी बर्फ जैसे ही खंडे होते हों सानों साल, सानों साल, सानों साल अगर आपको रहना पड़े पीडी दर पीडी, पीडी दर पीडी, पीडी दर पीडी कोई 10-20 साल का कहानी नहीं है भावनातम कम होना सह perdyate मत कम होना क्योंकि ये तो सब कर दा निश्यों की निशानकाit बार मैं मेरे मन में एक प्रशन उठाता रहता हूँ कि ये यूरोप का पूरा इलाका है एक भी किसी सभिता को जनम नहीं दे पाया अपने के बाद और एक भी धर्म को नहीं दे पाया अपने के बाद उनका अपना धर्म जिसको आज वो मानते है वो भी एशिया से गया है जिसको Christianity कहा जाता है वो यूरोप में नहीं है आप जानते हैं इसराइल है इसराइल एशिया में है और इसराइल उतना ही गरम इस्थान है जितने हम लोग है हमारे यहां जिस तरह का बातावरण है लगब उसी तरह का वहाँ है अरब देशों में जिस तरह का बातावरण है लगब इसराइल में वैसा ही है तो सामनी रूप से एशिया को गरम माना जाता है तो यह गरम इस्थान में से ही इसाईयत निकली है इसी गरम इस्थान में से इसलाम निकला है और इसी गरम इस्थान में से हिंदुईजम निकला है या भारतियता निकले है क्या कारण है ठंडे इलाकों से कोई धर्म नहीं निकलता शायद उनके ठंडे बन के कारण क्योंकि ठंडे इलाकों के लोगों की जो प्राथमिक्ताये हैं वो गरम इलाकी की लोगों से बिलकुल अलग होंगी आप जड़ा सोचें अगर मान लीजे लगातार पीडी दर-पीडी आपको बहुत बरफ के छेत्र में रहना है तो आपकी प्राथमिक्ताएं तो बिलकुल अलग होने वाली है उन लोगों से जो पीडी दर पीडी पीडी दर पीडी गरम इलाकों में रहते हैं तुनलाग मक्रूप से प्राथमिक्ताएं तो अलग होने वाली दूसरे के घर की प्राध्मिक्ताइं कुछ अलग हैं उसके इसाब से वो अपना घर बनाता है दो घरों की प्राध्मिक्ताइं कभी एक जैसी नहीं होती तो दो घरों की वास्तु और रचना भी एक जैसी नहीं होती दो घरों की रसोईयां भी एक जैसी नहीं होती किसी घर की रसोई में कुछ खास तरह की चीज है, दूसरे में कुछ खास तरह की चीज है, वो सब प्राथमिक्ताओं का किस्सा है, तो यूरोप के लोगों की प्राथमिक्ताओं शायद सबसे ज़्यादा यह होती होगी, इस बरफ से बचना, इस ठंड से बचना, किसी तरह अपने को जि conditioning की ज़रुरत पढ़ती है हमको नहीं है क्योंकि हमारी प्राथमिक ताम है ठंड से लगातार बचना शामिल नहीं है तो शायद नहीं है आप जानते हैं योरोप के सभी malls, shopping complex, अमेरिका के सभी malls, shopping complex, उनकी public buildings, private building सभी centrally heated और centrally cooled होती है अब इसको लेकर अगर हम कोई अपनी opinion बनाते हैं साब देखो यह कितने उंचे लोग हैं कितने हम से आगे लोग हैं जो सब कुछ इन्होंने centrally cooled और centrally heated बना रखा है तो यह हमारी मूर्खता है उनकी नहीं है क्योंकि वो उनकी प्राथमिकता का हिस्सा है उनको जिन्दा रखना है अपने आपको तो गाडियों को भी ऐसा ही बनाना पड़ेगा centrally cooled और centrally heated कई बार हम यूरोप के अखवारों में पढ़ते हैं अमरीका के अखवारों में पढ़ते हैं और इस तरह की बहुत खबरें आती हैं कि इतनी बरफ गिरती है गाड़ी चल नहीं सकती है तो गाड़ी को अंदर से start करके heat करके बैठना पड़ता है घंटों घंटों तक इंतज करने के लिए कि मौसम साफ हो तो हम एक किलो मीटर आगे बढ़ें अब हम इसको एक विशेष्टा के रूप में जब प्रचारित करना शुरू करें और यो साब यूरोप की तो सभी गारे centrally heated होती है तो वो हमारी मुर्खता है उनकी वो विवश्टा है उनके लिए वो आव इस साल में 9 महीने क्या 12 महीने भैंकर सूरी के दर्शन होते हो गर्मी पढ़ती हो धूप मिलती हो अगर हम भी वैसी नकल करने की कोशश करेंगे तो वो हमारे ऊपर हसेंगे ही इस से ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे कि क्या मुर्ख लोग है ये अपने हिंदुसतान में भी की हमारी व्यवस्ता ऐसी है ये तो शौक के साथ उस रास्ते पे जा रहे हैं मैं कहना ये चाहता हूँ कि शायद हिंदुस्तान की सभी गाड़ियों को सेंट्रली हीटेड और सेंट्रली कूल करने की जरूरत नहीं है क्योंकि मौसम ही हमारे हां इस तरह का है लेकिन अगर हम इसी तरह की गाड़ियां बनाते जाएं बनाते जाएं और अपने को अभ्यस्त करने की कोशिश करें तो ये तो कुछ ऐसी ही कहानी है बिना जाने समझे दूसरों की नकल करना और उसको हम अपनी हीनता के साथ जोड़ें और उनकी उचाई के साथ जोड़ना शुरू करें देखो यूरोप अमरीका वाले बहुत उचे हैं जो सेंट्रल एर कंडिशन सिस्टम सब जगे बनाते हैं और सेंट्रली कार बनते हैं एर कंडिशन और हम नहीं कर पाते हैं तो हम पीछे हैं वो हमसे आगे हैं इस तरह का जब तुलना करना शुरू करते हैं तो ये सिवाय हास्यास पर दोने के और कुछ नहीं है एक बार उनका छेत्र क्या है ये हमारे समझ में आए तो हर चीज उनको समझ में अब देखिए जब आप बहुत ठंड वाले इलाके में रहेंगे तो आपको अपने को गरम रखने के लिए कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा क्यूरी कुलर करना पड़ेगा एक्स्ट्रा एक्टिमिटीज करनी पड़ेंगी ताकि आप गरम बने रहें ने तो ठंडे किस तरह के हैं उदारन के लिए उनका डांस उनका डांस ले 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 हैं उनके डांस में हम हमेशा देखते हैं यूरोप और अमेरिका में कि सबसे ज्यादा तेज पद संचालन होता है अगर आप पूरवी यूरोप में जाएं जिसको सोवियत सन पहले कहा जाता था और सोवियत सन का जो पडोस है पॉलेंड है चेकुसलोवाकिया बलगारिया रूमानिया हंगरी आदी-आदी वहां का कोई भी डांस देखें जो यूरोप का हिसा तो सबसे फास्ट सबसे तेज क्यों करते हैं शायद वो उनकी जरूरत होगी क्योंकि इतना तेज करने से शायद शरीर में उर्जा जादा पैदा होती होगी तो शायद उस ठंड से लड़ने में मदद करती होगी हम भारत की बात करें भारत की कल्पना करें यहां जो व्याता वरण है और व्यवस्था है यह गरम है और थोड़ी ज्यादा ही गरम है गर्मियों में तो अती गरम है पचास डिग्री सेंटीग्रेट है तो पचास डिग्री सेंटीग्रेट वाले छेतर में रहने वाले लोग अगर dance बनाएंगे तो वैसा तो नहीं हो सकता जैसा उनका है क्योंकि हमारे पास तो पहले से ही गर्मी बहुत है तो हमारे dance जितने होंगे उसके जो पद संचालन होंगे वो बहुत soft होंगे कम होंगे, धीमे होंगे rhythm भी उतना ही धीमा होगा पद भी उतने ही धीमे रखे जाएंगे संचालन भी उतने ही धीमे होगा अब इसको लेकर हम जब ये comparison करें कि भाई उनका dance तो बहुत अच्छा है pop है, rock है और उनका जो music है वो इतना fast है क्योंकि music fast होना ही पड़ेगा जब dance fast है आप ऐसा तो नहीं कर सकते है कि dance उनका fast है और music slow हो जाए ये तो होने वाला नहीं है होएगा तो बैठेगा नहीं कहीं सामजस से नहीं बैठेगा तो उनको अपना सामजस से बिठाना है dance fast करना है तो music fast रखना पड़ेगा तो music भी वैसा ही है तो हम बार बार ये कहते है यार ये तो European music बहुत fast है समझ में नहीं आता तो सुनते क्यों है जरूरत क्या है उसकी उस थंडे छेतर के लोगों की जो निजी जिन्दगी है वो कैसी है प्राइवेट लाइफ कैसी है अभी मैं आप से जो बात करूँगा वो पिछले लगबग 2000 साल की बात करूँगा एक साथ बात करूँगा क्योंकि सन के हिसाब से करूँगा बहुत लंबा हो जाएगा आज से लगाकर पिछले 2000 साल तक माने आज सन 2005 है तो लगबग पहली शतापदी तक कैसा है यूरोप का निजी जीवन आज भी चल रहा है लगबग उतना ही जो मैं कहूँगा आप से और ये जो कहूँगा वो प्लेटो के हिसाब से सौकरिटीज के हिसाब से दिकारते के हिसाब से लेविनिज के हिसाब से उनके जो प्राइवेट लाइफ के परिवार के नाम पर किसी तरह का एक कॉंगलो मेरेशन है हम जो परिवार की वैसा वहां कुछ भी नहीं है सत्तर प्रतिशत से जादा लोग आज भी योरोप में बिना परिवार के रहते हैं बिना परिवार के रहते हैं माने या तो पत्नी या तो पती या तो इस्त्री या तो पुरुष अलग अलग तो परिवार तो बनता नहीं है एकल पिता एकल माता सिंगल पेरेंट्स एक शब्द चलता है यूरोप में सिंगल मदर और सिंगल फादर ये बहुत बड़े पैमाने पर है सत्तर प्रतिशत लोग इसी में हैं लगभग अमेरिका में भी लगभग वैसा ही है अब ये जो कुछ है सत्तर प्रतिशत बिना परिवार के तो वहां तो कुछ ऐसा है नहीं परिवार का जो इंसिट्यूशन है जिसकी मिनीमम क्वालिफिकेशन हम कुछ मानते हैं कि पती होनी चाहिए पती होना चाहिए पत्नी होना चाहिए बच्चे होने चाहिए माता-पिता होने चाहिए आदी-आदी जैसे हमारी कलपना है वैसा वहां कुछ नहीं है वहां तो सिंगल पेरेंट्स हैं आईदर इस्थुपरी और पुरुश अब जो हैं ऐसे इलाके में बच्चों की क्या इस्थती है बच्चे कैसे हैं तो बहुत आश्यरी की बात है ये जानना और समझना कि पूरी की पूरी European Society या European सविता पेत्रियार्कियल है पित्रसब्नात्मक है मात्रसब्नात्मक वहां कुछ भी नहीं है जो कुछ भी है वो पिता के आसपास है पिता के केंद्र में हैं माता का कोई केंद्र पूरے यूरॉप और आप अगर चाहें तो इस हॉल से बाहर जाएं, प्लीज, मैं आप दोनों से कह रहा हूं, आप से मैं दोनों से कह रहा हूं, आप चाहें तो इस हॉल के बाहर चले जाएं, क्योंकि मुझे बोलने में बहुत तकलिफ हो रहे हैं, और दूसरों को सुनने में तकलिफ हो रहे हैं, कम से कम आप यहां अमरीकी सभड़ा का यह लक्षन पेशना करें कि आप इंडिवीजुल है और हम सब एक समाज के से तो आप मेरे व्याख्यान के बाद कहिए ना तो आप जाने दीजे ना उनको कोई तो इतना डिस्रोबेंस नहीं कर रहा है यहां पर लेकिन आप जू है इतना ज़्यादा क्यों मिस्पेव कर रहे हैं आपका मिस्स बेहवियर मुझे होट होने के लिए मजबूर कर रहा है इतनी देर से मैं देख रहा हूं कि आप दोनों अपनी गफशत करने तो बाहर जाके करें यह तो आप बाद में कह सकते हैं लेकिन इस तरह से आप बाइर बैठकर बात करें यह तो भारती सभीता के अनुकुल नहीं बैठता कहीं भी तो अगर आपको नॉंसन्स लगता है तो यहां से जड़िया आप यहां को बैठे हैं यह तो कोई तरीका नहीeg़ बात कर रहा है और आप बीच-बीच में अपनी बात करें तो को बासल के ए ए बाहर के कर सकते है सब की नहीं है उनकी जो प्राइवेट लाइफ में परिवार की बात कर रहा था परिवार जैसा कुछ बन नहीं पाया है आज तक सिंगल तन सब कुछ है एक माता है एक पिता है और उसके साथ बच्चे चाहे तो है नहीं तो और फेलेज में हैं ज्यादा तर इस तरह की स्थिती है तो परिवार की जैसी हमारी कलपना है वैसा कुछ नहीं है हम जब अपनी शब्दों को इस्तेमाल करते हैं तो कलपना भी उसके साथ हमारी ही जुड़ती है जैसे हम कहते हैं यूरोपियन परिवार तो परिवार की हमारी परिभाशा वहां बैख नहीं है। उनकी जो परिभाशा है उसमें वो एकल परिवार भी gepरिवार माना जाता है। अपने बच्छे के साथ रहता है तो परिवार ही माना जाता है। भारत में वो माननिता नहीं है, भारत में तो माता पिता साथ में रहते हैं, बच्चे उनके साथ में हैं और सिर्फ माता ही पिता नहीं है, उनके साथ दादा दादी भी है, नाना नानी भी है, चाचा चाची भी है, मौसा मौसी भी है, मामा मामी भी है, ये भी है, तो हमारे प लेकिन उनकी इस तरह का है नहीं तो हम जब European परिवार या American परिवार कहना शुरू करते हैं तो गफलत वहीं पे हो जाती है हम अमारे शब्दों को उनकी सब्विता में जब फिट करने की कोशिश करते हैं तो उसमें confusion बहुत हो जाता है तो अपने शब्दों को अपनी सब्विता तक सीवित रख कर उनकी शब्दों को इस्तेमाल करें तो अच्छा है तो उनका शब्द है फैमिली फैमिली माने परिवार नहीं होता जो मैं ध्यान में लाना चाहता हूँ वो ये जब हम भाशांतर करते हैं तो बहुत बड़ा नुकसान करते हैं अपने साथ जैसे भारत में हमने भाशांतर कर दिया रिलीजन माने धर्म कर दिया अब रिलीजन बिलकुल अलग है प्लैटो की जो डेफिनेशन है रिलीजन की वो हमारे धर्म पर फिटी ही नहीं बैठती कहीं हम जब धर्म की बात करते हैं तो यह है कि जो धारण कर सकें धारण करने योग है वो सब कुछ धर्म है उनके यहां यह कहीं है ही नहीं पूरी फिलोसफी में नहीं है धारण करने योग कि वहां कुछ है ही नहीं जिसे वो कहें वो religion को क्या मानते हैं आपने तिलग ऐसे लगाया, ऐसे लगाया, घंटा ऐसे बजाया, वैसे बजाया, अगरबत्ती लगाई के, मौमबत्ती जलाई के, काटा के, ये उनके आँ सबकुछ रिलीजन में काम आता है कहने के लिए, हमारी है तो ये रिलीजन से बहुत दूर तक का इसका वास्ता नहीं है, इसको तो हम कर्मकांड के रूप में कहते हैं, धर्म तो बिलकुल अलग है, कर्मकांड तो बिलकुल अलग है, हम एक संप्रदाय वाले हैं, तो हम एक तरह के कर्मकांड करेंगे, एक दूसरे संप्रदाय वाले दूसरे तरह का कर्मकांड करेंगे, दक्षिन में आप चल उनके यहां की family हमारे यहां का परिवार नहीं है हमने क्या किया है भाशा की सहूलियत के लिए भाशांतर के रूप में शब्दों को इस्तेमाल करना शुरू किया है और उससे बहुत कुछ गलतियां हम करते हैं और वो हमारी उन गलतियों पर हसते हैं हम जो family planning की बात करते हैं तो हमारे यहां तो family है नहीं उसको plan क्या करें उनके यहां family है तो उसको plan करना है हमारे यहां तो परिवार है उनके यहां तो परिवार नहीं है family है तो family planning पूरा एक policy के रूप में जब इस देश में चले तो हास्यास्पद ही दिखाई देता है परिवार के बारे में बात कर तो कई बार क्या होता है कि शब्द उनके हम ले लें और अपने हिसाब से भाशान तरकर कि इस्तेमाल करें तो उनके आप फैमिली है परिवार नहीं है हमारे आप परिवार है उनके आप नहीं है और मैं जो कहना चाहता हूँ इसमें कोई उचा नीचा की बात नहीं है वो अलग है हम अलग है जैसे कई बार ये कहते हैं नो यूरोप की सब्गता में भारत की सब्गता में बहुत कुछ कॉमन है ऐसा कुछ भी नहीं है जो कॉमन है अगर कुछ है तो वो जबर्जस्ती से किया हुआ है जैसे वहां का पीशा आ गया, बर्गर आ गया और हमने खाना शुरू कर दिया तो common हो गया या वहां से Pepsi Coke आ गया, हमने पीना शुरू कर दिया तो common हो गया, वो सब्विता का अंग नहीं है वो नकल किया हुआ एक हिस्सा है चाउमीन वहाँ से आगया हमने खाना शुरू कर दिया सिवई के इस्थान पर तो वो अंग नहीं बनता सब्विता का तो common है ऐसा कुछ होता नहीं है किसी भी civilization में कोई भी सब्विता में दुनिया में आप जाइए कुछ भी common नहीं होता है नहीं तो सब्विता ही नहीं बनती है सब्विता बनती ही इसलिए है कि वहाँ कुछ अलग है यहाँ कुछ अलग है और संस्कृती उसका एक छोटा सा हिस्सा होती है सब्विता कुछ बड़ी चीज है संस्कृति उसमें छोटा सा कुछ हिस्सा जैसा है सबिता और संस्कृति का अगर अंतर समझना चाहें तो भारत के हिसाब से यूरोप में तो ये अंतर भी नहीं है यहां के हिसाब से मैं एक उधारन आपको देता आपको अगर मैं ये कहूँ कि कोई माँ है या बहन है वो बंगाली तरह से साड़ी पहने हुए है तो तुरंत आपके दिमाग में कोई पिक्चर भूमता है बंगाली तरीका क्या है साड़ी पहनने का कुछ है फिर इसी तरह से मैं कहता हूँ कोई एक माँ है बहन है का है गुजराती साडी पहनने का फिर पंजाबी है तो ऐसे अगर आठ दस राजियों के मैं नाम लूँ और आप से कहूं कि देखो ये गुजराती साडी है ये मराठी साडी है ये भाबंगाली है ये आसामी है ये मनिपुरी है ये आधी-आधी इस तरह की साडिया है तो ये तो अलग अलग तरीके हैं साडियों को पहनने के ये है संस्कृति और ये जो साडी है वो है सब्विता तो सब्विता और संस्कृति का जो अंतर है वो कुछ इस तरह का है civilization है साड़ी और तरीके जो उसको पहनने के हैं वो हैं हमारी संस्कृति तो भारती अता में सब्विता और संस्कृति में जो परिवार की बात है वो में कुछ अलग तरीके की हमारी उनकी अलग तरीके की तो अब उनकी जो family है वो कैसी है family ये है कि प्रेक्ट्रियार केल मैंने आपसे कहा पिता है वो सरवच है और पिता की हैसियत जज के जैसी है माने एक बार उसने कोई फैसला सुना दिया वो सुप्रीम है वो रीकंसीडर नहीं होता लगबग 2000 साल पूरे यूरोप में सन 1950 से लेकर पहली शतावदी तक यूरोप के सभी परिवारों में पिता सरवच है 1950 तक और यही कारण है कि सन 1950 तक यूरोप के सभी देशों में सिर्फ पिताओं को वोट डालने का अधिकार होता था आप सोट सकते हैं यह बाद अमेरिका में 1950 तक बितेन में सन 1950 तक यूरोप के देशों में लगबग 1950 तक सिर्फ पुरुष ही वोट डाल सकता था इस तरीको वोट डालने का अधिकार नहीं क्योंकि फैमिली में इस तरीका कोई महत्त नहीं पित्र सत्तात्मक सत्ता पैट्ट्रियार की अल जिसको हम कहते हैं उनके शब्दों वो है और इससे भी आगे चलें तो यूरोप के दस्तावेज बताते हैं कि सन 1950 तक यूरोप और अमेरिका की किसी बैंक में महिला को खाता खोलने का अधिकार नहीं बैंक एकाउंट उपन करने का राइट नहीं अप टू 1950 तो महिलाओं को वोट डालने के अधिकार मिलने चाहिए और महिलाओं को बैंक में खाता खोलने का अधिकार मिलना चाहिए इस पर एक जबरजस्त आंदोलन शुरू हुआ फ्रांस से और उस आंदोलन की नेत्री थी सिमॉन दबोवार और उसका सबसे बड़ा नारा था कि जो पुरुष को अधिकार है वोट देने का बैंक एकाउंट खोलने का संपत्ती का मालिक होने का वो अधिकार महिलाओं को मिलना चाहिए और ये आंदोलन बहुत लंबे समय तक चला जियोंपाल सात्र जो बहुत बड़ा फिलोसोफर माना जाता है फ्रांस का और अभी यूरोप का सिमॉन दबोवार जो उसकी सहयोगी थी इन लोगों ने मिलकर ये बहुत बड़ा केंपेन स्टार्ट किया जिसको फेमिनिजम मान जाता है या फेमिनिजम मूपमेंट कहा जाता है इस्तुरी मुक्ती आंदोलन जैसा हम उसका भाशांतर भारत में करते हैं इस्तुरी को मुक्ती किस से इस व्यवस्था से जिसमें उसको वोट देने का अधिकार नहीं है bank account खुलने का अधिकार में है, संपत्ती का अधिकार नहीं है, जो अधिकार है वो सब पुरुष को है, पिता को है, माँ को तो कोई अधिकार में है, और इसमें interesting बात जो समझने की है, जो आसानी से digest नहीं होती, जो plato अपनी किताब में लिखता है, वो कहता है कि बच्चे का पैदा होना भी मां के अधिकार में नहीं है वो पिता का ही अधिकार है अर्थार कोई गर्भ में बच्चा आ गया है तो उसको पैदा होना है या नहीं वो पिता तै करेगा मां तै नहीं कर सकती जन्म देना है नहीं देना है उसके पती पर निर्बर है पत्नी कुछ उसमें हा नहीं कह सकते, यह अधिकार नहीं है, और रूसो जो मॉडरन फिलोसफर माना गया है, उसके पांच बच्चे हुए, पांचों के बारे में वो अपनी ऑटोबायग्रफी में लिखता है कि मेरा फैसला था, पत्नी का नहीं, और फिर उसको कहा गया कि यह गलत है या सही है, तो दो हजार साल की परंपरा है, उन्हेंने उसको निभाया, तो यह वहां की व्यवस्था है, तो पिता है, पुरुष है, मुख्य है, परिवार का मुख्या है, कुल पती है, कुल पिता है, जो कहना चाहिए, अभी जो तय करेगा, वही तय करेगा, माता कुछ तय नहीं कर सकती और इससे भी आगे यूरोप के सभी गाउं में, अब शहरों में थोड़ा ये बंद हुआ है पिछले 50 साल से, यूरोप के गाउं में आज भी बहुत सारी जिन जातिया हैं, जिनको यूरोप में आदिवासी कहा जाता है, वहाँ अभी भी यही है, पिछले 50 वर्शों में वहा आपके ध्यान में लाना चाहता हूं, कि बच्चा पैदा हुआ पिता की मर्जी से, मा ने सिर्फ गर्वधारण किया, मर्जी पिता की है, अब उसको जिन्दा रहना है या नहीं, और सामन रूप से यूरोप में 2000 साल की एक परंपरा है, कि बच्चे जितने पैदा हों, उसम जैसे तीन चौथाई को लावारिस छोड़ा जाए, एबंडेंड चाइल्ड, जैसे रूसों के पांच बच्चे हैं, चार को उसने छोड़ दिया, जर से निकाल दिया, जनम लेते ही निकाल दिया, तो वहां की परंपरा कैसी है, बच्चे ने जनम लिया, पिता ने उसको कि कपड़े में लपेटा और बाहर रख दिया, दरवाजे पे रख दिया, या डस्ट बिन के पास रख दिया, या यूरोप के बहुत सारे देशों में चर्च के सेंटर होते हैं, वहां पोचा दिया, कि इनको आप पालो, ये हम नहीं रखेंगे, सामन रूप से तीन बच्चे लावारिस छोडे जाते हैं, उसके पीछे उनका लॉजिक क्या है, प्लैटो ये कहता है कि बच्चों को पालना अपने वैयक्तिक जीवन में खलल पैदा करने जैसा है, ये प्लैटो की ओपीनियन है, इसलिए व्यक्तिकत जीवन में खलल नहीं होना चाहिए, और प्लैटो की परिभाशा में व्यक्तिकत जीवन सिर्फ इंद्रिय सुख के अलावा कुछ नहीं है, इंद्रिय सुख शरीर सुख यही सबसे उचा है, बाकी सब इसके नीचे है, और इंद्रिय सुख और शरीर सुख लेने में बच्चे सबसे बड़ी बादा हैं, इसलिए घ शादी वाली है, तीन बिना शादी की है, तो जितने बच्चे हैं सब छोड़े, सौकरटी जने यही किया, लेबिनिज ने किया, दिकारते ने किया, रूसों ने किया, सभी फिलोसफर्स अपने बच्चों को लावारिष छोड़ते हैं, अब प्लैटो कहता है कि यह जो राज जी की है, परिवार की नहीं, फैमिली की नहीं है, तो राज जी इनको समहले, तो राज जी क्या व्यवस्था कर रहा है, इन लावारिष छोड़े हुए बच्चों की व्यवस्था के लिए, राज जी ने चर्च को खड़ा किया, पैसा देकर, कि आप इनकी तो जितने भी चर्च पूरे यूरोप और अमेरिका में आपको मिलेंगे, सभी चर्चों के और्फेनेज सेंटर आपको जरूर मिलेंगे, बिना और्फेनेज के कोई चर्च यूरोप में नहीं होता, सभी चर्च में लावारिस बच्चों के केंदर आपको मिलेंगे, और जो लावारिस बच्चों के केंद्र चर्च के साथ जुड़े हुए हैं, जहाँ पर बच्चों की ट्रेनिंग होती है, ट्रेनिंग का माने जो कुछ भी उनको जिंदगी चलाने के लिए सिखाया जाता है, वो ट्रेनिंग देले वाले इंसिटूशन्स को कॉन्वेंट कहा जाता है कॉन्वेंट तर्था लावारिस बच्चों के लिए बनाया गया इंसिटूट जिन बच्चों को उनके माता पिता ने छोड़ दिया है जो पल रहे हैं चर्च की तीमारदारी में और चर्च को पैसा सरकार दे रही है और ये पैसा यूरोप की सभी सरकारें अपने बजट में से निकालती हैं सबसिडी के नाम पर सोशल सिक्योरिटी के नाम पर और यूरोप की सभी सरकारों के बजट का हाइस्ट एक्सपेंडीचर सोशल सिक्योरिटी में ही है इंक्लूडिंग अमेरिका तो वो social security expenditure में एक बहुत बड़ा expenditure है convent का अब मेरे समझ में ये बात बिलकुल इस पश्टाने लगी है पहले मैं बच्पन में नहीं जान पाता था कि ये भारत में जो convent school है इन school में हम जब पढ़ने जाते हैं या पढ़ाते हैं अपने बच्चों को तो बच्चों को school में mother father कहना क्यों सिखाते है teacher कहना क्यों नहीं सिखाते है जैसे भारत में बहुत सारे convent है ना उसका principal father है या तो कोई mother है या तो कोई sister है या तो कोई brother है teacher कोई नहीं है वहाँ पे क्यों कि यूरोप में तो Convent School हैं ही लावार इस बच्चों के लिए जिनके Mother Father का पता नहीं है तो किसी तरह Mother Father की थोड़ी अनभूती हो सके इसके लिए वो अपने Mother Father Brother Sister सिखा थे हमने जैसे का तैसा Convent का ढाचा वहां से आयात कर लिया या जबरजस्ती हमारे ऊपर ठोक के बिठा दिया अंग्रेजों ने जो भी कहना हो वो अभी भारत में वैसे ही चलता है जैसे यूरोप में चलता है भारत के जैपूर के किसी भी Convent School में आप चले जाएए बच्चे को father ही कहलवाएंगे वहा के principle को कि ये father है जो लंबा चोगा पहन के है और वो sister है या तो वो mother है या तो वो brother है कोई teacher नहीं है क्योंकि वहाँ नहीं है तो यहाँ भी नहीं अब इस से भी ज़्यादा interesting एक बात में आपसे और कहता हूं तब आपको और समझ में आएगा कि हमारी मुर्खता हैं क्या हैं, हमारी अपनी, ये जो mother-father नहीं है, जिन बच्चों के जो convent में वहाँ पढ़ते हैं, उन बच्चों को जो training देने वाले institutes हैं, उन training देने वाले institutes में एक denomination है, या एक नाम करन है, अकेले कुछ ऐसे बच्च बास्टर्ड वो हैं जिनके माता पिता नहीं है और जिनके माता पिता हैं वो नहीं है बास्टर्ड बने जिनके परिवार हमारे जैसे हैं अगर हम कलपना करें उनके यहां पैदा हुए बच्छों को बास्टर्ड नहीं कहा जाएगा कभी बास्टर्ड वही हैं जिनके माबाप का पता नहीं है और जो बास्टर्ड हैं वो नागरिक नहीं है और हो नहीं सकते citizenship उनको नहीं मिलेगी citizenship किसको मिलेगी जो उनके माता पिता है और उनकी अपनी family है वो बच्चे ही citizen होंगे जिनके माता पिता का पता नहीं है orphanage में बले हैं convent में पड़े हैं उनको नागरिक्ता नहीं है पर आपको सुनकर आश्वर होगा 1935 तक इंग्लेंड में और यूरोप में कॉन्वेंट पढ़े हुए किसी भी बच्चे को नागरिक्ता नहीं मिली कई लोगों को तो संधर्श करना पड़ा नागरिक्ता के लिए मैं आपको एक नाम बदाता हूँ रोम में एक राजा हुआ क्लॉडियस बड़ा राजा है बहुत बार उसकी चर्चा है यूरोपियन हिस्ट्री में क्लॉडियस बास्टर्ड है और उसको राजा होने के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट यही है उसको बास्टर्ड होना तो वो क्या करता है उसको राजा होना है वो जानता है कि मेरे अंदर कुछ काबिलियत है मैं मारपीट कर सकता हूँ गुंडागर्दी कर सकता हूँ, किसी को जीत सकता हूँ, किसी को हरा सकता हूँ तो इस तरह की काभिलियत उसको लगती है अपने में तो राजा होने की मन में कलपना है तो अब उसको रास्ता कैसे क्लियर करें तो Claudius ने क्या किया है अपने आपको किसी फैमिली में दत्तक करवाया दत्तक लेने की परंपरा वहाँ पुरानी है तो दत्तक करवाया उस परिवार का नाम उसको मिला तब उसको सिटीजनशिप मिली रोम की और तब वो राजा बना अगर आपके माता पिता नहीं है तो आपको कहीं दत्तक होना पड़ेगा किसी बड़े परिवार का दत्तक होना पड़ेगा फिर आप उस रास्ते पर जा सकेंगे ये उनकी परिवार की व्यवस्था है अभी भारत में देखें भारत में आजादी के पहले से और पिछले दो-पांच हजार साल तक जितनी कलपना हमारी दूर तक जाती हो रामचंदर जी के जमाने तक जाती हो क्रश्न के जमाने तक जाती हो उसके पहले तक कहीं कलपना जाती हो तो परिवार में बच्चे का होना मा के उपर निर्भर है भारत में बिल्कुल उल्टा है मा चाहेगी तो बच्चा होगा नहीं तो नहीं होगा ये हमारे यहां की प्यवस्था है और भारत में आज भी जिनको हम आदिवासी और बनवासी कहते हैं आप वहाँ चले जाएए पूरी सुसाइटी मैट्रियार की अल है मात्र सब्तात्मक है नौर्थीस्ट में आप जाएंगे आसाम के उपर कहीं भी नागलेंड मिजोरम मनिपूर त्रिपुरा सिक्किम वहाँ को सब कुछ दिखाई देगा मा के इर्दगिर्द घूमता हुआ और उनसे जब हम बात करते हैं तो वह क्यते हैं यह तो हजारों साल की परंपरा है हमारी और नौर्थीस्ट में आपको सुनकर आश्यर होगा शादी होकर बेटी घर से नहीं जाती है लड़का घर में आता है यह भारत की उन सभी समाजों में हैं जिनको दुरुभागे से हम शिडूल ट्राइब्स कहते हैं शादी होकर बेटी नहीं विदा होती है लड़के को घर में लाया जाता है दमाद बना कर और संपत्ती की मालिक लड़की होती है लड़का नहीं होता है योरोप में इस तरीको संपत्ती का कोई अधिकार 1950 तक नहीं है उसके बाद आया है जिसको modern योरोप कहा जाता है उसमें आया है यहां तो पहले से है और यहां अगर आप इसको समझना चाहें कि भारत की सारी व्यवस्थाएं मा के इर्दगिर्द घुमती है घर के सारे बड गूंगट निकालके बैठी हो इससे कोई फरक नहीं परता है मैरे राजिस्थान में क्या मधिप्रदेश में क्या भारत के उत्तर में क्या कहीं भी देखा है चोटे-चोटे गाउं में देखा है लंबा गूमट निकाले हुए महिलाएं घर के फैसले लेते हैं एक बार ऐसे देखी मान लंबा गूंगट निकालके बैठी थी तो लड़के के पिता भी बैठे थे लड़का धी उठा था तो हम सब बात कर रहे थे की देखो लड़की ऐसी है ऐसी है आपको Manjur है तो पिता ने तुरंथ हाभ लड़के ने हाँ बोला वो जो मान लंबा गूंगट निक कर रखी है पस फैसला तो उनी का है तो हम ये जो कई वार गालियां देते ना हमारी महिला तो असिक्षित हैं अनपड़ हैं घूमबट मिकाल के बैठी फैसला वही करती हैं महत तो जो है ना वो फैसले का है पिता फैसले नहीं करता पिता की भूमिका तो व्यमसाय तक इस सब्तात्मक है तो उसमें संबंद तो बहुत दूर तक होते हैं क्योंकि मा तो संबंद की शुरुवात है संबंद ही पहला बनता है वो मा का है तो मा से निकलते हुए फिर संबंद चलते हैं और संबंद चलते हैं तो परिवार और कुल और वंश बड़े होते हैं तो हमारे जो परिवार की कलपना है उसके केंद्र में मा है वो राम का देख लो क्रशन का देख लो या और वसुदेव का देख लो या भारत में चंद्रगुप्त विक्रवादित्य का देखना हो तो देख लो हर्शवर्धन का देखना हो तो देख लो या चालक्य का देखना हो तो दे तो हम Series म capitalize to शायक नहीं देने का मारत की सारी कविताओं के बंख अब चोड़ाह को यह जद दूर तक है इस्तुरी हमारे केंद्र में महिला हमारे केंद्र मेने हैं माँ हमारे केंद्र में तो मा के केंद्र होने से परिवार की विवस्था कुछ इस तरह की है मातर सक्तात्मक है और भारत में ये कभी नहीं रहा अमरीका और यूरोप के जैसा जैसे वहाँ वोट देने का अधिकार नहीं बैंक एकाउंट कोलने का अधिकार नहीं आप जानते हैं कि इस भारत में माताओं ने रिग वेद की रिचाएं लिखी है, यजुर वेद की रिचाएं लिखी है, साम वेद की रिचाएं लिखी है, उपन रिशदों में बहुत सारा कॉंट्रिब्यूशन माताओं का है मेरे एक परिचित है आरे समाजी है बहुत बड़े वेद के प्रकान पंडित है मैंने उनसे एक दिन पूछा कि वेद में कुल कितनी रिचाए हैं और उसमें से कितनी महिलाओं की हैं तो उनका 37 से 40 प्रतिशत महिलाओं की लिखी होई है पर उनकी अलग-अलग नाम है जो हम जानते हैं अलग-अलग समय पर तो वेद रच्टी है महिलाएं उपनिशद रच्टी है महिलाएं तो केंद्र में तो रही होगी और भारत के सामन दिगाओं में ये दिखाई देता है अभी भी माताएं आर्थिक फैसले सबसे ज़्यादा करती है अभी भी माताएं सबसे ज़्यादा उत्पादन के काम में लगी हुई है इस देश में जीडीपी का जो यूरोपियन अमेरिकन पहमाना हम छोड़े और भारतिये पहमाना कोई बनाएं तो हाइस जीडीपी कॉंट्रिब्यूशन माताओं के द्वारा ही है इस देश म अभी तो हम यूरोपियन पहमाने से नापते हैं तो होता क्या है कि भारत में माताओं का उत्पादन छोड़कर जो कुछ भी इस देश में है वो सब जीडीपी में आता है लेकिन माताओं का उत्पादन हमने कभी जीडीपी में लाया नहीं क्योंकि नकल हमने उनकी क्यार र बाकी हमारे देश में उत्पादन के सबसे बड़े तंत्र पर आज भी माताएं हैं, व्यवस्थाओं को समालने में आज भी माताएं हैं, और हमारे भारत में तो कहा ही नहीं जाता है, बिलकुल इसपस्ट दिखाई देता है, जिस घर में मा नहीं है, वहां की रौनक नहीं है, पवित्रता नहीं है मैं दक्षिन में बहुत सारे मंदिरों में गया हूँ लेकिन गर्व ग्रह में मैं प्रवेश नहीं कर सका कारण क्या पुजारी ने कहा कि आपकी या तो मां को लेके आईए या तो पत्नी को लेके आईए तब ही मंदिर में जाने के अधिकारिया आप अकेले क्या करेंगे इसमें जाके तो मैंने का भई इसमें प्रशानी क्या है मैं अकेला हूं तो उन्हेंने का अकेले होने से पवित्रता नहीं आती पवित्रता किसी इस तरी के साथ होने से ही आती है वो चाहे मां के रूप में हो यहां आपकी पत्नी के रूप में हो और अगर कुछ नहीं है तो बहन को ले आए किसी को हम आपको मंदिर में जाने देए उस दिन मेरे समझ में आया अब इस बात को हम पूरे हिंदुस्तान में एक नमक मिर्च लगाकर दूसरे तरह से भी पेश कर सकते हैं कि देखो कितना चुआ चूथ है इस देश में गुस्रे ही नहीं देते मंदिर में लेकिन उसके पीछे कारण कुछ और है वो पवित्रता का कारण है जो मां के साथ जोड़ा हुआ है और ये भारत में बहुत सारे शास्त्रों में बार बार पढ़ने में आता है सुनने में आता है कि जिस पुरुष्की इस्तुरी चली गई उसका तो सब कुछ चला गया मा चली गई तो और कुछ बचाई नहीं है पत्नी गई तो बहुत कुछ चला गया विदूर होना बहुत अपमान जनक इस्तुति है समाज में हमारे देश में हमारी मान बिता में हमारी सब बिता में तो क्यों है क्योंकि मात्र सब्तात्मक है सब कुछ बच्चे पैदा होंग जो कुछ गड़ रही है तो वो तो माँ गड़ रही है तो भारत की सभिता मात्र सब्तात्मक इसमें हमने शायद हमारे देश को भारत माता बोला हमने कभी क्यों नहीं कहा भारत पिता भारत माता ही क्यों कहते क्योंकि मात्र सब्तात्मक है सब कुछ यहां तो भारत माता ही कहेंगे भारत शब्द तो पुर्लिंग है लेकिन माता तो हमने लगाया है उसके साथ भी गंगा के साथ भी माता लगा दिया गाय के साथ भी माता लगा दिया यमुना के साथ भी माता लगा दिया बिने वाले लोग पित्र सब्तात्मक समाज के लोगों की नकल करें, तो ultimately क्या निकलेगा, आपको अपने इस्थान बदलने पढ़ेंगे, और उस में से तो बहुत कुछ घालमेल होगा, तो अभी मैं आपको इस उधारन को और थोड़ा इसपश्ट करता हूं, कि हम भारत में बिदेशी टीवी चैनलों को आज देखते हैं, तो जितने भी बिदेशी टीवी चैनल हैं, जैसे स्टार प्लस आया है, CNN है, ATN है, Prime Star है, Prime Sports है, वगरा वगरा, इन सभी टीवी चैनलों को कुछ सीरियल साते हैं, और उन सीरियलों को भारतवासी देखते हैं, और दिखाते भ पूर, उसके सबसे ज़्यादा सीरियल आते हैं, सौभागे से एक बार मुझे उससे बात करने का मोगा मिला मुंबई में, तो मैंने उससे एक ही सवाल पूछा, कि आपकी जितनी भी सीरियल हैं, साज भी कभी बहु थी, घर गर की कहानी, तेरी मेरी कहानी, इसकी कहानी, उस सब वहां से आई है, उसमें हमने भारतिय पात्रों को फिट करने की कोशिश की है, तो मैंने का, अब मुझे समझ में आ गया, कि आपके सभी सीरियल में माताओं को ही सबसे ज़्यादा गालियां क्यों दी जाती हैं, साज भी कभी बहु थी, आप अगर इस सीरियल को ध्यान स देखें, तो इस सीरियल की सभी इस्तरी पात्र या माताओं पात्र सबसे ज़्यादा दुर्भावना का शिकार हैं, ऐसे ही कसोटी, जिंदगी की या कहानी, घर घर की कोई भी सीरियल देखें, ये सभी सीरियलों को मैं देख नहीं पाता हूँ, लेकिन इनकी स्टोरी जरू के खिलाफ, भावी देनन्त के खिलाफ, माता जो है किसी और के इसी तरह के शड़यंत्र, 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 माताओं के बीच में सबसे ज़्यादा, पुर्शों में कुछ कम, क्योंकि ये सब इंपोर्टिट प्लॉट्स हैं, यूरोप से आये हैं, तो वहां तो म माता तो कुछ है नहीं, तो उसके खिलाफ, शड़यंत्र भी हो, तो कोई महतु की बात नहीं, यहां तो बहुत कुछ उसी पर निर्वर है, लेकिन हमने चुकि आयातित किया हुआ है, उसको हिंदुस्तान का थोड़ा मिर्च मसाला लगा के पेश किया हुआ है, तो सभी सीर माननेता को ध्यान में रखके कोई सीरियल बनाएं, और अपनी माननेताओं को ध्यान में रखके बनाएं, तो इसके बिल्कुल विप्रीट बनेंगे, जो आज हम देख रहे हैं या दिखाये जारे हैं, अच्वा मैंने जब इनको कहा कि एकता कपूर को कि आप कोई भारतिय म तो उनका आप प्लोट बना के दे दीजे, हमारी दिमाग में तो आता नहीं है, क्योंकि हमने तो जो पढ़ा लिखा है, वो सब कुछ इसी तरह का है, मौटर निजम का, यूरोपी निजम का, अमेरिक निजम का, एकता कपूर यूरोप में पढ़के आई है, थोड़े दिन अमेरिका में रेकिया ही है, तो वो कहती है कि ज़्यादा कुछ हम जो देखते रहें, वो यह आपे बनाते हैं, तो इस तरह का होता है, जब आप अंधानु करन करते हैं, बिना सोचे समझे नकल करते हैं, तो इस तरह का उसमें से कुछ निकलता है, फिर आपना सिर्फ वीट तो होता नहीं इस देश में, ऐसे चलता जाता हूँ, तो एक सपत्त मठ atmatka समाज हमारा, एक सपत्त मठ समाज उनक आब कौन अच्छा, कौन पुरा इसमें नहीं जाना चाहिए वो अलग हम अलग, अलग-अलग माननेता और सप्द्धा के लोग, तब ही कुछ अच्छा होगा, नहीं तो उसमें से कुछ खराबी दिख लेगा, धाल वेल करेंगे, फ्यूजन करेंगे तो फिचुड़ी बनेगा, इस तरह का यूरोप और अमेरिकन समाज है, इसमें और भी बहुत सारी बाते हैं, जैसे उधारन के लिए, एक बात यह है कि य अंत में गुलाम बनके काम में आते हैं, कॉन्वेंट से जो बच्चे निकलते हैं, वो सब गुलाम बनते हैं, और आप जानते हैं कि गुलामी प्रथा, दास प्रथा, यूरोप का लंबे समय तक चला हुआ, बहुत पड़ा अभियान रहा है, जिसको यूरोप और अमेरिका कि किसी भी समाज ने आज तक ये नहीं कहा कि ये पूरा खराब था, वो कहते हैं, इसमें थोड़ा सुधार करके अच्छा था, इंक्रूडिंग जॉर्ज बुश यहां तक आके, जॉर्ज बुश प्लैटो की मननिता को ही आगे बढ़ाता है, जब वो एक वक्तव देता है, कि New Orleans में आया भूकम, अभी आया ना, पानी का जल जला समिदुरी, तो New Orleans का एरिया उसने 6-7 दिन तक नेकलेक्प रखा, लोग मरते रहे, कटते रहे, पिटते रहे, आर्मी नहीं बेजी, सहायता नहीं बेजी, और अंत में कहा, वो गुलाम थे सब, तास लोग थे, ब्लैक सेंटर है, केप केने वरल, और वहां से उनके रॉकेट और वो सब छोड़े जाते हैं, और अमेरिका का सबसे अमीर इलाका है, वहां जैसे ही जल जला आया, 6 घंटे के अंदर, आर्मी भी पहुँच गई, सामन भी पहुँच गया, सब पहुँच गया, क्योंकि वो वाइट हैं, तो यह जो ब्लैक्स अंद वाइट्स का है, यह तो अभी तक है, गया नहीं है, इतने सारे रिफॉर्म्स होने के बावजूर जॉर्ज बुश के दिवात में वो कीड़ा बैठा हुआ है, अमेरिका में और यूरोप में यह लंबे समय से हजारों साल से गुलामी की दास प्रथा, और इसी दास प्रथा में इन सब बच्चों का इस्तेमाल होता रहा है, और मजे की बात यह है, कि इसको वो कभी भी खराब नहीं मानते रहे, तो वो दुनिया के जिस भी देश में गए, वहां उन्होंने यही किया, जो अपने यहां वो हजारों साल से कर रहे थे, दास बनाना, गुलाम बनाना और उनकी मदद से सब काम कराना, अब वहां क्या होता है, जो भी पिता है या उनकी छोड़ी बहुत पेमिली है, उसमें बच्चा तो एकादी है, बाखी तो ओर्फएनेज में है, ओर्फएनेज से लाइख हुए जो बड़े गुलाम बच्चे इस तरह की परमपराएं वहां पे हैं, बहुत अपने हाथ से अपना काम नहीं करना, जो करे वो च्छियोटा है, नीचा है, और जो दूसरों से कराए वो उच्छा है, तो वहां उच्छे और नीचे की परिभाषा कुछ इस तरह की है, भारत में इसका बिल्कुल उल्टा है, यहां क्या है जो अपने हाथ से अपने सारे काम करे वो हूचा है और दूसरों से कराए तो वो सबसे ज़्यादा शोशाल कर रहा है हम उसको गाली ही देते हैं तो भारतियता में क्या होता है मैंने ऐसे इस देश के सैकड़ों करोड़ पतियों को देखा है जो अपने घर में खुद जाड़ू लगा लेते हैं अपने कपड़े खुद साफ कर लेते हैं खुद नहा लेते हैं खुद दाथ साफ कर लेते हैं आप कलपना नहीं कर सकते यूरोप में जो अमीर जादे रहे हैं, 1950 तक उनके दाटों पे ब्रश भी गुलाम ही चलाते रहे हैं, दाटों पे ब्रश तो बहुत साल तक तो अंग्रेज वोई सराय रहा जिसको राश्रुपती बानते थे तो आप अगर चले जाएं राश्रुपती भवन में तो ऐसे दासों की गुलामों की फौज आपको वहां मिलेगी जिनकी संख्या साड़े चार अजार है राश्रुपती भवन में ऐसे कई गुलाम नौकर है जो राश्रुपती की बूट पॉलिश के लिए है राश्रुपती के कपड़े पे इस्तरी करने के लिए है राश्रुपती के ब्रश पर पेस्ट निकाल कर देने के लिए है राश्रुपती की मेज सजाने के लिए है एक राश्रुपती है और व्यक्तिकत 835 करमचारी है और दुर्भागे इस देशका या सौभागे की इस समय जो राश्रुपती है वो भारती अतावाले हैं वो कहते हैं इनकी मुझे जरूरत नहीं निकाल बाहर करो तो सरकार कहते हैं जी ये प्रोटोकोल है हम नहीं निकाल सकते कुसे को आपको मालूम है राश्रुपती ने भारत सरकार के प्रधान मंत्री और ग्रह मंत्री को कई बार लिख कर दिया कि ये 8500 गुलामों की मुझे कोई दरूरत नहीं है मैं मेरे जूते पर पॉलिश कर सकता हूँ मेरे कपड़े मैं खुद दोता हूँ इस तरी की मुझे आवश्रकता नहीं होती क्योंकि मैं बिना इस तरी के कपड़े पहनता हूँ ज़्यादा कपड़े मेरे पास हैं नहीं तीन शेर्ट हैं और तीन पेंड नहीं चाहता इसलिए मुझे ये 835 लोगों की फौज नहीं चाहिए अटब प्रोटोकोल तो चलने दीजिए माने वो बॉई सराय वाला प्रोटोकोल जो गुलामी से आया है दास्कृता से वो यहां कंटिन्यू रखना है हमरे यहां तो नहीं है भारती अता में तो कोई किसी को गुलाम नहीं बना सकता क्योंकि हम तो आत्मा की बात करते है हम तो कहते हैं आत्मा सबकी समान है परमात्मा का अंश है कोई किसी को कैसे गुलाम बना सकता है हम तो किसी जानवर को गुलाम नहीं बना सकते है आत्मी की तो बहुत दूर की बात है और अगर बनाते हैं तो वो समाज में विक्रती माना जाता है, उसको स्वीक्रती कभी किसी में नहीं दिया है ये हमारे देश में नहीं अब हमारे यहां क्या होता है मौडरनिजम में हमने अमरीका और यूरोप से प्रभावित होकर बहुत कुछ करना शुरू किया है जैसे कुट्टे पाल लिए अभी बहुत लोग हैं जो घर घर में कुट्टे पालते है भारती अता में आप कुट्टा घर में बांद के नहीं रख सकते वो तो स्वतंत्र छोड़ने के लिए ही है लेकिन आमने घर में पाल लिए है और उनको वेले में पट्टा डालके घुमाने के लिए लेके जाते है और फिर वापस लाते हैं उसमें बड़ी शान समझते है और अगर उसको पलटके ये कहदो कि भाई ये कुट्टे पालने से अच्छा कोई गाय पाल लो तो दूद तो मिलेगा और गोबर का खाद किसी किसान को मिलेगा क्या अब सर्टी की बात करते हूं गाय रखेंगे गंदा करती है और वो कुट्टा कहीं भी गंदा करता है किसी का लिहाज नहीं करता कहीं भी पाँ उठाके मूत्र कर देगा और कहीं भी संडास कर देगा उसको साफ करना हमको अच्छा लगता है क्योंकि यूरोप से आया हुआ है और हम गाय पाले हैं और उसका दूड़ पिये हैं तो उसमें पचास तर्क शुनाना शुरू कर देते हैं जैपुर शहर में गाय कैजे पाल सकते हैं कानून नहीं है कुछ घालमेल इस तरह की होता है तो हम के माननेता है व्यवस्ता की बनेगी उनकी माननेता जिस तरह की है व्यवस्ता उस तरह की बनेगी और विवस्था को चलाने के लिए नियम काइदे कानून उस तरह के बनेंगे जिस तरह की मानने ता और विवस्था होगी तो यूरोप और अमेरिका के नियम काइदे कानून उस तरह के हैं हमारे नियम काइदे कानून भी अगर उसी तरह के बनेंगे तो सरवनाशी होगा अब जैसे वहाँ जितने भी नियाए के कानून है जिसको जस्टिस कहा जाता है उनकी बाशा में वो सभी के सभी गुलामों को ध्यान में रखकर बनाए गए है जैसे पनिश्मेंट के कानून है पनिश्मेंट के कानून यूरोप में है क्योंकि गुलाम है तो गुलामों को पनिश्मेंट देना है और देना है तो किस तरह का सौ कोड़े मारो, दो सो कोड़े मारो, पाच सो कोड़े मारो, हजार कोड़े मारो एक शिलिंग की चोरी हुई है दो शिलिंग की चोरी हुई है या एक पॉंग की चोरी हुई है उसमें 1960 तक लंग्डन में 40 कोड़े की सजा थी तो इस तरह की व्यवस्ता है क्योंकि वो गुलाउप हमारे यहां तो कुछ दूसरे दयव्यवस्ता थी हर्श वरधन के समय में चंदरगुप्त विक्रमादित्य के समय में और किसी वि술ा के समय में जो कानून बने हैं नयाय देने के लिए और यूरोप में हैं उन दोनों का मैं आजका लब्धियन कर रहा हूं जमीन आस्मान का अंतर है और वहां अगर सजा है जैसे भारत के क्यांतवीरों को भी वो सजा देते थे कोड़े मारने की क्योंकि यूरोप से आई है वहीं से तो भारत का कोई क्यांतवीर है अंग्रेजों की खिलाफ बगावत कि आप 50 कोड़े मारो जैसे चंद्रशेकर आजाद की कहानी तो आप ने मर जाएगा और वही हुआ चंद्रशेकर आजाद के साथ तो जो न्यायदीश बैठा था कुरसी पर वो कहे कि मैं क्या करूँ मुझे तो जो लौ मिला है उसके आधार पर मैंने फैसला दिया है अब इसमें प्रेम दया करूना कहां से फिट बैठती है वेरे समझ में नहीं भारतियता की नजर से मैं नहीं देख सकता क्योंकि मुझे कानून ऐसा मिला है पालन करने के लिए तो चंद्रशेकर के केस में जज की ये टिप पढ़ी है वो कहता है कि भारतियता की नजर से देखूं तो ये बहुत बड़ा जुर्म है जो मैंने किया कि उसको मैंने 50 कोडे की सजा दी बाद में पांच घटा के 45 कर दिया लेकिन चंद्रशेकर को जब 10 कोड़ी पड़े हैं तो बेहोश हो गए तो बेहोशी के बाद इंतजार किया है जजने दुबारा होश आने पर बाकी 40 कोड़े मरवाएं तो हम कहते हैं जी बहुत अत्याचार है लेकिन वो कहते इसी तरह से हम सजा देते हैं यूरोप में अपनी गुलामों को तो यही भारत में कर रहे हैं इसी तरह से भारत के क्रांतिवीरों को सजाएं देने की तरीके जो गुलामों को वहाँ यूरोप में बरफ की सिल्ली पे लिटा देना और उसको पीठ पर पीछे से डंडे से मार यही बारत में वो लेकिया है और विनायक दामुदर सावर करको पहली बार जब अरेस्ट किया है तो उनको यही दंड है बरफ की सिल्ली पे लिटा कर पीछे से केंद से मारना जब तक बेहोश ना हो जाए तब तक मारना तो यह जो कुछ भी वो कर रहे हैं यहां हमको ऐसा लगता अत्याचार कर रहे हैं क्योंकि हमारी मानिता के वो कहते हैं कि हम तो नहीं दे रहे हैं क्योंकि उनकी मानिता के तो जगड़ा यही है और इसी जगड़े को गांदी जी न जो शैतानी सब्विता गांदी जी बोल गए और जो दिखाई भी देती है उनके दस्तावेजों में उसको अंधनुकरण करें या अपनी सब्विता अपनी संस्कृति और अपनी माननिताओं के पीछे चलें ये बड़ा प्रशन इस समय हमारे देश में हैं फिर आम ये कह सकते है कि हाँ भारतिय सब्विता में सब कुछ अच्छा है क्या संस्कृति में सब कुछ अच्छा है नहीं है बहुत कुछ खराब है क्योंकि सभी सब्विताओं में बहुत कुछ खराब होता है बहुत कुछ अच्छा होता है तो हमारी सब्विता संस्कृति में भी बहुत हो सबसे बड़ी खराबी अपनी सब्विता में जो पिछले 200-500 वर्षों में आई है या शायद ज्यादा आ गई हो कि हमने जातियों के आधार पर उच नीच कर दिया इस देश में ये अपर कास्ट है ये लोर कास्ट है ये बैकवर्ड क्लास है ये फॉर्वर्ड क्लास है ये ब्राम्मन है ये चमार है ये चमार नीचा है ब्राम्मन ऊचा है क्योंकि चमार हाथ से काम करता है ब्राम्मन दिमाग से काम करता है ये जो उच नीच है ये शायद हमारी सब्विता की सबसे बड़ी बुरा ही हो आज के समय के हिसाब से तो दिखाई ही देती है पहले भी शाहिद रही हो या इसका कोई दूसरा सो रूप रहा हो उस पर हमें रिसर्च करने की अभी जरूरत है तो हमें ऐसा लगता है कि ये खराब है तो सभी सब्विताओं के विकास में ये एक मूल करम होता है कि जो खराब है उसको छोड़ते जाओ जो अच्छा है उसको और अच्छा बनाते चले जाओ सब्विताओं का विकास ऐसे ही होता है तो अगर हम मानते हैं कि भारत की सब्विता में कुछ खराब है तो छोड़ें और उसको परिश्कृत करने की कोशिश करें तब तो इमानदार यात्रा हमारी होती है विकास की लेकिन अगर अपनी सब्विता को ही छोड़ दें उसकी बुराई अच्छाई तो बात ही न करें और सब कुछ विदेशी सब्विता में अच्छा ही अच्छा है बिना जाने बिना समझे उसको आयातित करें तो ये तो सरवनाश की तरफ ले जाएगी जो गांदी जी कहते है तो मेरी अपनी माननिता में वर्तमान में जो हमारी सरकार है वो globalization के नाम पर liberalization के नाम पर इस देश को बरबादी की तरफ लेके जा रही है क्योंकि बिना सोचे बिना समझे European American सब्रिता को अंधा धुंद तरी केसे इस देश में लागू करने की पूरी ताकत लगाई जाए अब हम नाजरीकों के सामने ये बड़ा धर्म संकर है कि हम कहां जाएं अगर हमको ये तैय करना है कि हम हमारी सब्रिता संस्कृति के साथ जाएं तो पूरी हिम्वत और ताकत के साथ इसको सामोहिक रूप से कह तो पूरा समाज इमानदरी के साथ अमरीकी और यूरोपिय हो जाए, मुझे इसमें कोई बुरा ही नहीं लगती, या तो हम इमानदरी से अमरीकी यूरोपिय हो जाए, या इमानदरी से भारतिय रह जाए, ये जो बीच की खिचुड़ी है, क्योंकि फ्यूजन कहीं नहीं होत इतना ही कहकर इस व्याख्यान को मैं विराम देता हूँ और इस व्याख्यान की मदद से एक नया प्रश्ण में इस समाज में खड़ा करना चाहता हूँ कि हमको जाना किधर है ये तै करें योरोप अमेरिका जैसा होना है तो पूरी ताकत से बने और भारतिय होना है तो पूरी ताकत से इधर आए समाज के इस तर पर ये तै करने की जरूरत है क्योंकि राजनीत इसे तै करने में समर्थ नहीं है राजनीत समर्थ क्यों नहीं है क्योंकि वो नितांत स्वार्थ में डूप चुकी है और जब नितान स्वार्थ में कोई डूब जाता है तो समाज को दिशा नहीं दे सकता तो ये समाज को ही तै करना है और समाज का हिस्सा राजिनीती बने है ऐसी मेरी अपेक्षा है हमारा समाज राजिनीती को निर्देशित करे दिशा निर्धारित करे अपने इस्तर पर दै करके ऐसी अपिक्षा के साथ मैं विदा लेता हूँ और आप सब थोड़े से नागरिकों के बीच में ये कहा क्योंकि आप सोचते हैं, समझते हैं और ना सिर्फ सोचते हैं, वलकि पढ़ सकते हैं मैंने इतने सारे रेफरेंसिस दिया आप चाहे तो प्लैटो को पढ़ सकते हैं, उसकी फुस्तक हैं यहां उपलब्द हैं रिपब्लिक भी उपलब्द हैं और उसकी सब लिखी हुई है जैपूर में मिलती हैं, सौकर्टीज को पढ़ सकते हैं लेविनेज दिकारत हैं, किसको भी पढ़ना हो रूसों को पढ़ना हो तो वो भी यहां उपलब्द है जैपूर में बहुत सारी लाइबरेरीज हैं आप उनमें जाके निकाल सकते हैं और यह जो दूसरे रेफरेंस मिटीरियल्स हैं वो मैं आपको दे सकता हूँ क्योंकि बहुत सारी डॉकुमेंट्स हमने कलेक्ट किये हैं उनके आधार पर हम छोड़ी-छोडी कुछ सीडी बना रहे हैं कुछ कैसिप्स बना रहे हैं कुछ पुस्तकिय बना रहे हैं कभी भी आपको मिल सकते हैं लेकिन इस बहस को फिर से शुरू करना है जो गांदी जी 1909 में कहे गए कि यूरोपियन सब्धिता शैतानी है अगर फसे तो सर्वनाश है निकले तो जीत है ये गांदी जी मानते थे मैं अभी उसको मानने लगा हूँ पिछले कुछ वर्षों से क्योंकि मैंने वो देखना शुरू किया है जो गांदी जी आज से 100 साल पहले देखकर चले गए इतनी विनमरता के साथ आपका आभार धन्यवाद और इस विशर पर हम आगे चाहें तो इससे भी जादा और गहरी बात हो सकती है इससे भी जादा और गहरा कोई आपके बीच में मैं बात करने के लिए फिर से आ सकता हूँ लेकिन एक बार मन बने माने सकता तैयार हो इस तरह का सुनने की और सुनने की ही नहीं गुनने की चिंतन करने की तो शायद आने वाले समय में मुझे भी मजाएगा आपको और ज्यादा मजाएगा आपर हमारे इंदर पिसले हजार साल से आपके अंशार वो क्या तमी आ गई है जिसमें की हम हजार साल से अभी मुसर्मानों के कभी मूबलों के कभी यूनुपियंस के और आज अमेरिकंस के हम गुरा मी बनना चाहते हैं आज हमरा अजमेंस उनिस्ट केहता है हमको चाइना का अनुकरण करना चाहिए तो हमको हरका फिसलेग्मी बना लेना पड़ेगा हमारे को चाइना का अब यूरोप को छोड़कर चाइना का नुकरण करना चाहिए चाइना को हमारा इस तरह हमारी इती प्रगती कर जाए कि अधारा को ली कर दा है। हम ने यह बात क्यों है और क्यों नहीं साथनी है ? यह बारत जो बहुत बड़ी दुर्ओं है। कि हम 1000 साल से बार-बार दूसरों की गुलामी में क्यों फ शचते हैं ? कभी मिल्माइनों की गुलामी इसमानी चिन को मुगल कहते हैं वहां फस गए तीन-चार सो साल, अंग्रेजों के साथ, फिर फ्रांसीसों के साथ, डच लोगों के साथ, पोर्चुवीज लोगों के साथ, तो सबसे जादा, साड़े-चार सो साल भारत का बहुत बड़ा इलाका गुलाम रहा, कारण क्या है, मेरी अपनी समझ और माननेता के ह साथ से मैं कहता हूँ, आपकी समझ दूसरी हो सकती है, पिछले 1200 वर्षों में हमारे देश की सब्विता में जो सबसे बड़ी एक बुराई गुसी, 1500 साल के हैं, वो यही कि हमने समाच को जो बाटा है, अलग-अलग जातियों के आधार पर वर्गों में, जातियों के वर्ग बना दिये, यह अगड़ा वर्ग, यह पिछला वर्ग, कुछ जातियों आगे, कुछ जातियों पीछे, और उसके आधार पर उचा नीचा कर दिया, कि जैसे कोई भ्रामण है, वो पंडिताई का काम करता, तो उचा हो गया, चमार है, वो हाथ से कोई जूता बनाता है, तो नीचा हो गया, हमारे यहां यह व्यवस्था कभी रही होगी, तो कर्म के आधार पर थी, जन्म के आधार पर कभी नहीं थी, हम जन्म के आधार पर अपनी वर्ग कभी नहीं बनाते, कर्म के आधार पर वर्ग बनाए हैं हमने कभी, तो जब कर्म के आधार पर यह वर्ग रह तो भारत सोने की चुडिया की नाम से सारी दुनिया में जाना जाता था चंद्रगुप्त भी हुए हर्शुवर्धन भी हुए अशोग भी हुए समाग जब हमने जन्म के आधार पर इसको मानना शुरू किया होगा वहां से गिरावट आई और समाज में गिरावट जब आती ह है तो राजिवी उसका एक अंग है समाज का तो उसमें भी गिरावत आई और शक्ती हमारी चिंद बिरुन हुई वो एक उधारन से समझ में आता है अंग्रेजों का एक राजा यह अंग्रेजों का एक अतिकारी रॉबर्ट कलाइब जब यहां आता है और बंगाल में जुलूस निकाला भारत में कल्गत्ता की सडकों पर तो मातर 300 सैनिक थे मेरे साथ, मैं और 300 सैनिक. भारत के हजारों लोग सडक के दोनों किनारे खड़े होकर तालियां तो बजाते थे, लेकिन मेरे जुलूस पर कोई एक येट और पत्थर भी फेड बिया होता, तो भारत का इतिहास कुछ और हो गया होता, यह उसने अपनी डायरी में लिखा, बाद में उसने उसका विशलेशन किया है, कि मैंने बहुत दिन सोचा भारत में ऐसा क्यों है, तो बाद में पता चला, कि जो सड़के किनारे खड़े हुए लोग थे, वो सब पिछडी जातियों के थे, जि रसोशन कर हles dream. तो उन्होंने अंगरेजों का स्वावित किया, और ना सिर्फ किया बल्कि आज भी करते हैं. आज भी करते हैं साड़े चार अजार से जादा जातिया हैं, गुरुपस अलग अलग उसके हिसाब से बने, तो उसी में हम टूट गए और डूग गए, इसी कारण मुझे ऐसा लगता है, और भी कोई कारण हो सकता है, मुझे ऐसा लगता है कि हम बार-बार गुलाम हुए, और आज भी उसी इसके अलद भी कोई हो सकता है यह जो आप कह रहे हैं यह अगली पिछली जाती के रहे हैं इसलिए कि पिछली जाती मिलकर लड़ नहीं पाएं दुश्मनों से आप पिछड़े हैं आपको अलग किया हुआ समाज नहीं अगड़े हैं गुलाम हैं तो समाज के पिछड़े लोग अगड़ों के साथ नहीं आई लड़ने के लिए मैं अगड़े